नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Competition Community में। हम लोग इतिहास सब्जेक्ट के ऊपर बात कर रहे हैं और आज हमारा टॉपिक होगा मद magadh samrajya। हम लोग magadh samrajya के बारे में बात करेंगे। दरअसल जब हम बात कर रहे थे तो हमने कहा था आपको महाजनपद में कि 16 महाजनपद थे और 16 महाजनपद में हमने एक बात बताया था कि जो सब सबसे शक्तिशाली और सबसे प्रमुख महाजनपद थे वो थे मगध, जिसके बारे में हम अभी बात करने वाले हैं, अवंती, ठीक है, जो मगध के साथ हम बात कर लेंगे, कोसल, तो इसके बारे में भी बात हम लोग कर लेंगे। तो ये तीन बहुत शक्तिशाली महाजनपद थे जब हम 16 महाजनपद की बात किए थे। और मैंने कहा था कि राजधानी आप सबका जो है ना जरूर याद रखेंगे, राजधानी आप जरूर याद रखेंगे। चलिए ठीक है, तो हम शुरू में ही एक दो क्वेश्चन आपसे पूछ लेते हैं। आप ये बताइए कि जो अस्मक था महाजनपद, उसकी राजधानी क्या थी? इसका जवाब आप लोग कमेंट में करेंगे, अस्मक की राजधानी कहाँ थी। चलिए, तो हम लोग magadh samrajya के बारे में बात कर रहे हैं आज और देखते हैं कि magadh samrajya के बारे में क्या-क्या बात करते हैं हम। सबसे पहले एक बात आप समझ लीजिएगा magadh samrajya के बारे में कि आगे चल करके, मतलब जब महाजनपद ए का शुरुआत हुआ, जब महाजनपद एज की शुरू हुई, तो उस समय पूरे भारत में जो इंपॉर्टेंट महाजनपद थे जिसके बारे में चर्चा हमने किया, उसमें मगध सबसे इंपॉर्टेंट था। और कालांतर में यानी कि समय के साथ मगध पूरे भारत का सबसे बड़ा महाजनपद बन गया। सबसे बड़ा नहीं कहें कि एकमात्र महाजनपद बन गया कुछ समय के लिए। जब अशोक के हम पूरा का पूरा देखते हैं कि अशोक कहाँ से कहाँ तक उसका पूरा विस्तार था साम्राज्य का, तो हम क्या देखते हैं कि हिंदू कुश पर्वत से लेकर के, और हिंदू कुश पर्वत आप ज्योग्राफी में पढ़े हैं तो हिंदू कुश पर्वत से लेकर के और म्यांमार तक, और ऊपर में यानी नॉर्थ में हम देखते हैं कि हिमालय पर्वत के श्रृंखलाओं से लेकर के और नीचे में नीलगिरी और उसके नीचे के पहाड़ियों तक पूरा का पूरा अशोक का विस्तार था। हाँ, चेर चोल पांडे कुछ ऐसे थे जो नीचे में अपना स्थान बनाए हुए रखे हुए थे, थोड़ा बहुत जो संगम पीरियड में हम थोड़ा सा पढ़ लेंगे, लेकिन अशोक का इतना बड़ा साम्राज्य आप देखेंगे तो आपको लगेगा कि हाँ, इससे बड़ा साम्राज्य भारत में आज तक कभी किसी ने नहीं किया है, किसी राजा ने, किसी शासक ने, और ना ही स्वतंत्र भारत में इतना बड़ा कोई क्षेत्र हमारे पास रहा है जितना बड़ा क्षेत्र अशोक के पास रहा था उनके शासन काल के दौरान। तो आप देखते हैं, और उनकी राजधानी कहाँ थी? पाटलिपुत्र। तो आप देख रहे हैं कि पाटलिपुत्र से पूरे भारत लगभग 50 लाख किलोमीटर स्क्वायर के भारत में वो शासन कर रहे हैं अशोक। ये बात भी आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है। चलिए, तो हम लोग बात करते हैं पहले मगध के बारे में, कुछ कुछ बातें बताते हुए चलते हैं और फिर हम आगे बढ़ते हुए चले जाएंगे। मगध, मगध सबसे पहले इसका उल्लेख अथर्ववेद में मिलता है, मगध का उल्लेख, और इसे ब्राह्मण सीमा के बाहर का प्रदेश कहा जाता है अथर्ववेद संहिता में, या अथर्व संहिता में इसे कहा जाता है कि ब्राह्मण प्रदेश के बाहर का सीमा है। इसे कीकट भी कहा जाता है, कीकट प्रदेश, कीकट भी कहा जाता है।
तो ये भी बात एक बार ध्यान में रखिएगा। और अंगुत्तर निकाय में 16 महाजनपदों में मगध जो है ना सबसे इंपॉर्टेंट है, जो आगे चल करके आप जानते हैं कि सबसे बड़ा बन जाता है, ठीक है। चलिए, और इसकी प्रारंभिक राजधानी, ये क्वेश्चन एग्जाम का पूछ लेता है और बच्चे गलत करके आ जाते हैं। मैंने पहले भी कहा कि इसकी प्रारंभिक राजधानी राजगीर या राजगिरी था और बाद में वो पाटलिपुत्र या पटना, जो वर्तमान में पटना कहते हैं, पटना बना या पाटलिपुत्र बना, ये बात आप समझ लीजिएगा, जो कि आगे चल करके पटना बना है। शुरुआत में इसकी राजधानी कहाँ थी? राजगृह या गिरिब्रज, जो भी आप यहाँ पे इस बात को देखते हैं, आपके एग्जाम के क्वेश्चन के ऑप्शन के हिसाब से आप टिक करके आएंगे। मैंने बता दिया राजगृह, ठीक है, या गृह ब्रज, गृह ब्रज है ना। चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं मगध के बारे में। तो हम लोग देखते हैं मगध को लेकर के कुछ और पॉइंट्स जो सामने में होगा। हम आ, आ, मगध के डायनेस्टीज के ऊपर में बात करेंगे। अच्छा, कुछ जगह पे ऐसे पढ़ाया जाता है कि चलो डायनेस्टीज पढ़ते हैं, यानी कि अब डायनेस्टीज शुरू हो गया। ये डायनेस्टीज क्या, अरे डायनेस्टीज कुछ नहीं होता है। आप आप जैसे मगध में हम पढ़ रहे हैं मगध साम्राज्य को, तो मगध साम्राज्य के अंदर जो वंश है हम उसको पढ़ेंगे और उसके राजाओं के बारे में पढ़ेंगे। अब डायनेस्टीज पढ़ेंगे तो ये मतलब पढ़ते तो सेम चीज़ ही है, लेकिन ये जो टॉपिक ऑफ डायनेस्टीज इसको थोड़ा सा ये आ, सिमट जाता है चीज़ें, कहाँ मगध और कहाँ आप डायनेस्टीज में उसको सिमट के रख देते हैं, ठीक है। तो मगध साम्राज्य की बात हम लोग करेंगे और यहाँ पे देखते हैं कि मगध साम्राज्य में कौन कौन से वंश जो है ना शासन किए हैं, क्रम से लिखा हुआ है और ये क्वेश्चन एग्जाम का बन जाता है, क्रम बिठाने के लिए दे दिया जाता है या फिर आपके ऑप्शन वन टू थ्री फोर five करके दे दिया जाएगा, जैसे भी हो आप इसको कर लीजिएगा। हर्यक वंश ये क्रम से है बेटा, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ क्रम से, ठीक है, क्रम से है। सबसे पहला वंश है हर्यक वंश, ठीक है। हर्यक वंश के बाद शिशुनाग वंश, और जानते हैं हर्यक वंश के समय में जो राजधानी थी वो राजगिरी थी, राजगिरी थी। और एक बात और बताऊं मैं, इन्हीं के समय में राजधानी चेंज होकर के जब उद्यन आता है तो पाटलिपुत्र कर देते हैं। शिशुनागों के समय में राज राजधानी जो है ना वैशाली चला जाता है और फिर इसी के समय फिर से वापस पाटलिपुत्र हो जाता है। तो यहाँ पे मैं एक बार लिख लूँ पाटलिपुत्र, ठीक है, इसी के समय पाटलिपुत्र हो जाता है। तो शिशुनाग वंश के समय में क्या वैशाली, फिर वैशाली शिफ्ट होता है, फिर से पाटलिपुत्र वापस हो जाता है कुछ समय के लिए वैशाली। और ये क्वेश्चन एग्जाम का बना है इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है, मुझे यहाँ पर लिखने का जरूरत इसलिए पड़ा क्योंकि ये क्वेश्चन बन गया है कि शिशुनागों ने अपनी राजधानी कहाँ परिवर्तित किया था, तो वैशाली में परिवर्तित किया था, एक बात। दूसरी बात, नन्द वंश यहाँ पे देख लीजिएगा, मौर्यों की राजधानी भी पाटलिपुत्र है, नन्द के बाद मौर्य है, आप जानते हैं घनानंद किस तरीके से आ, क्या बोलते हैं, चाणक्य को अपने दरबार में उसकी आ, मिस, उसके साथ मिसबिहेव किया था। उसके बाद चाणक्य और चंद्रगुप्त मौर्य मिल करके नन्द वंश की डायनेस्टी को समाप्त करते हैं और फिर मौर्य डायनेस्टी वहाँ पे शुरू हो जाती है। इसी मौर्य डायनेस्टी के महान अशोक होते हैं और पूरे भारत में इस, इनका डंका होता है, इनके पूरे भारत में इनकी परचम लहराती है। फिर शुंग है और फिर कण्व है। यहाँ पे कण्व थोड़ा सा छुप गया है तो मैं लिख दूँ कण्व। शुंग है और फिर क्या है, कण्व है। तो याद रखिएगा मौर्यों के बाद शुंग और कण्व। शुंग और कण्व बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, थोड़ा एक दो क्वेश्चन यहाँ से एग्जाम में आ जाते हैं, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है शुंग और कण्व। हमारे लिए मौर्य सबसे इंपॉर्टेंट है। हालांकि एग्जाम क्वेश्चन के हिसाब से एक दो क्वेश्चन तो हर डायनेस्टी से आपको दिख जाएगा, जब आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर देखेंगे तो कोई ना कोई क्वेश्चन आपको देखते हुए रहेगा। तो हम इस सारे को पढ़ेंगे, एक बार ध्यान रखिएगा, सारे डायनेस्टीज के बारे में बात करेंगे, सबके बारे में पढ़ेंगे जो यहाँ पे लिखा हुआ है। तो शुरू करते हैं हम लोग। चलिए सबसे पहले हम लोग शुरू करेंगे हर्यक वंश के बारे में, यानी कि हर्यक वंश। ये क्वेश्चन जो एग्जाम का बना है वो भी मैं बता दूं कि मगध का, magadh samrajya का पहला डायनेस्टी कौन था, पहला वंश कौन था, तो हर्यक वंश था। ये क्वेश्चन एग्जाम का बना है तो इसको भी आप ध्यान में रखेंगे। तो हर्यक वंश पहला है, इस बात को ध्यान रखिएगा, पहला वंश माना जाता है। ये बात मैंने यहाँ पे लिखा भी है, हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ है। हिंदी इंग्लिश वाले बच्चे परेशान नहीं होंगे, पीडीएफ भी आपको हिंदी इंग्लिश दोनों में मिल जाएगा, तो आप बिल्कुल भी परेशान नहीं होंगे, ठीक है। चलिए, संस्थापक कौन है, बिंबिसार है। बिंबिसार संस्थापक है हर्यक डायनेस्टी के। और इसका टाइम पीरियड आप देख लीजिए। एक बात ध्यान रखिएगा, टाइम पीरियड जो है ना हर राजा का याद रखना जरूरी नहीं होता है, ठीक है। जो इंपॉर्टेंट राजा है उसका टाइम पीरियड आप याद रखिए, अशोक का टाइम पीरियड आप याद रखिए, ajatshatru का टाइम पीरियड आप याद रखिए। तो कुछ राजा होते हैं, समुद्रगुप्त का टाइम पीरियड आप याद रखिए। तो कुछ राजा ऐसे होते हैं जिनका टाइम पीरियड याद रखना जरूरी है, तो मैं आपको बताते हुए चलूंगा, ठीक है। बाकी अगर ना भी टाइम पीरियड याद रहे और आपका जो कंटेंट है उस पर अगर पकड़ है तो टाइम पीरियड को आप जो है ना निगोशिएट कर सकते हैं कि नहीं इसके बाद अशोक, ये घटना तो इसके काल में हुआ था, इसका मतलब इसके बाद हुआ है, तो इस तरीके से निगोशिएट करके आप निकाल सकते हैं। तो बहुत ज़्यादा अपने ऊपर वजन मत लीजिएगा टाइम पीरियड को लेकर के, ठीक है, इस बात को समझिए एक। और दूसरी बात, आपके पास याद करने के लिए बहुत सारी बातें हैं, तो हम ये चाहते हैं कि क्या चीज़ें ऐसी हो जहाँ पे हम कटौती कर सकें, यानी कि हम अपने चीज़ों को थोड़ा समेट सके, क्योंकि जब तक आप समेटे नहीं, नहीं समेटेंगे तब तक बिखरे बिखरे से रहेंगे और फिर वो चीज़ें एग्जाम तक भी बिखरा बिखरा ही पहुंचेगा। और ये बात आप अनुभव कर रहे होंगे जब आप एग्जाम में कभी-कभी बैठते होंगे, बिखरे हुए अगर होंगे तो। चलिए ठीक है, अब हम लोग बात करते हैं आगे बिंबिसार। बिंबिसार ने हर्यक वंश की डायनेस्टी, हर्यक डायनेस्टी यानी हर्यक वंश की स्थापना किया था और ये बुद्ध के समकालीन थे, यानी कि भगवान बुद्ध इसके कंटेम्प्ररी थे बिंबिसार के।
और इसकी राजधानी राजगिरी थी। हालांकि मैंने पहले ही बताया कि शुरुआत में इसकी राजधानी क्या थी, राजगीर या राजगिरी थी, ठीक है। चलिए आगे बात हम लोग करते हैं बिंबिसार के बारे में। बिंबिसार जो है ना, बड़ा ही महत्वाकांक्षी शासक था और वो अपने साम्राज्य को बहुत ज़्यादा आगे बहुत तेज़ी से बढ़ाना चाहता था बिंबिसार। तो इसने साम्राज्य, अच्छा साम्राज्य को बढ़ाना ही बहुत बड़ी बात नहीं होती है। जैसे अगर हम थोड़ा सा सिकंदर को यहाँ पे देखें, हालांकि सिकंदर इसके बाद है, लेकिन अगर सिकंदर को हम थोड़ा सा देखें तो उन्होंने अपनी साम्राज्य को बहुत आगे बढ़ाया। यानी कि आप देख रहे हैं कि कहाँ मैसिडोनिया से शुरू होकर के और भारत यानी कि पश्चिमोत्तर भारत तक पहुंच गया था वो। पाकिस्तान का जो आज क्षेत्र है कुछ उसके उनके कब्जे में आ गए थे जब वो झेलम की लड़ाई और जानते हैं पोरस के साथ। तो यहाँ तक हमने साम्राज्य का विस्तार किया, लेकिन वो सुदृढ़ नहीं कर पाया साम्राज्य को, सुदृढ़ नहीं। हालांकि एक बात ये भी कहा जाता है कि चूंकि वो उनकी मृत्यु हो गई थी बेबीलोन में, बहुत ही जल्दी मर गए थे, बहुत ही कम उम्र में, तो इस वजह से वो सुदृढ़ नहीं कर पाए। लेकिन दूसरा पॉइंट ये भी है कि सुदृढ़ता भी एक अलग पॉइंट होता है और ये साथ साथ चलता है। विजित होने के साथ साथ साम्राज्य को मजबूत भी बनाया जाता है, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखिएगा। तो बिंबिसार इस बात को अच्छे तरीके से समझता था और उसने क्या किया कि पहले अपने साम्राज्य को सुरक्षा और सुदृढ़ करने की सोची, और सुरक्षा और सुदृढ़ करने के लिए इसने सबसे पहले क्या किया कि रिलेशंस बनाए, शादियां की, दोस्ती किया, रिलेशंस बनाए, मतलब आ, उन लोगों से रिलेशन बनाए जो मजबूत थे। उसके दो अजक होते, रिलेशन बनाने के दो बात हो जा हो जाती है। अगर आप रिलेशन बनाते हैं, संबंध करते हैं किसी भी तरीके का, या दोस्ती का संबंध हो, शादी का, यानी कि एक आ, मतलब दो तरीके के संबंध होते हैं ना, या तो रिलेटिव हो जाते हैं जो आपके सगा संबंधी होते हैं, और एक हो जाते हैं दोस्ती, ये भी एक तरीके के संबंध है। तो किसी भी संबंध में दो तीन चीज़ें हिडन होती है। वो क्या होता है कि अगर हमारे ऊपर किसी तरह का प्रॉब्लम है तो आप हमें मदद करेंगे, और अगर आपके ऊपर कोई प्रॉब्लम है तो हम आपको मदद करेंगे। ये एक हिडन एजेंडा होता है। और दूसरा, जिसके साथ आप संबंध बनाए हैं वो तो कम से कम आपके ऊपर हमला नहीं करेगा, अगर बात राजवंशों की हो तो। तो यहाँ पे इसने तीन शादियां की। पंजाब यानी मद्र के राजकुमारी क्षेमा, क्षेमा से शादी की। उसके बाद कोसल, जो कोसल राजवंश की राजकुमारी महाकोसल, प्रसेनजीत की बहन है, ये प्रसेनजीत की बहन है महाकोसल। और लिच्छवी की राजकुमारी चेलन्ना यानी चेतक की बेटी है ये, चेतक की यानी कि लिच्छवी के जो राजा थे चेतक, उसकी बेटी है। और कोसल नरेश प्रसेनजीत की बहन है महाकोसल। अब यहाँ पे देख लीजिएगा, यह तीन शादियां करते हैं ये, मद्र की राजकुमारी क्षेमा से, कोसल नरेश की राजकुमारी महाकोसला से, और लिच्छवी नरेश की राजकुमारी चेलन्ना से। ये तीन शादी करते हैं। कभी कभी क्वेश्चन एग्जाम के बन जाते हैं, कभी कभी नहीं बनते हैं, तो इस पर ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत रख सकते हैं, थोड़ा सा इंटरेस्टिंग पॉइंट है। अब इन तीन शादियों से क्या हुआ कि कम से कम इतना हो गया कि हमें बज्जी यानी कि जो लिच्छवी बज्जियों का सबसे शक्तिशाली, जैसे बज्जी क्या था, संघ था। बज्जी क्या था, मैं आपको कुछ कुछ चीज़ें बताते हुए चलूंगा और थोड़ा समय भी आप लेते हुए चलूंगा। बज्जी पूरा का पूरा संघ था और वो बहुत सारे राजाओं का संघ था, ठीक है।
बहुत सारे राजाओं का संघ था बज्जी, ठीक है, बहुत सारे राजाओं का संघ था और एक एकजुट होकर के ये क्या कहलाते थे? बज्जी कहलाते थे, बज्जी, बज्जी। और इसकी राजधानी कहाँ थी? वैशाली, जिसके बारे में चर्चा हमने पहले भी किया है, ठीक है। लेकिन इसमें एक सबसे इंपॉर्टेंट जो मैं सबसे बड़ा कर देता हूँ, सबसे बड़ा और सबसे इंपॉर्टेंट जो साम्राज्य था या राज्य था वो था लिच्छवियों का, ठीक है। लिच्छवी नाम का ट्रेन भी चलता है मुजफ्फरपुर से, ठीक है। तो लिच्छवियों का साम्राज्य सबसे बड़ा था और इसके राजा थे चेतक, चेटक इसके राजा थे, ठीक है। तो उन्हीं की बहन थी, सॉरी उन्हीं की बेटी थी आ, आ, जिनसे शादी किया था किसने? बिंबिसार ने, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर ये पॉइंट हो गया। अब अगला पॉइंट है कि अवंती, अब अवंती की बात आ गई जिसकी राजधानी कहाँ थी? माहिष्मती। अवंती की राजधानी कहाँ थी? माहिष्मती या उज्जैनी, यह बात ध्यान में रखिएगा, अवंती की राजधानी थी। और अवंती कहाँ था? मध्य प्रदेश में, ठीक है, मध्य प्रदेश। मैं कुछ कुछ बातें आपको रिवीजन कराता हुआ चलूंगा, इससे क्या होगा कि आपका चीजें मजबूत होती चली जाएगी। तो अवंती और मगध के बीच में प्रतिद्वंदिता था और ये प्रतिद्वंदिता बहुत मजबूत था और काफी दिनों से था। न मगध अवंती को जीत पा रहा था और न अवंती मगध को जीत पा रहा था और दोनों में लड़ाइयाँ काफी दिनों से चल रही थी। इसी बीच अवंती का जो राजा था प्रद्योत, यहाँ पे लिखा है मैंने, अवंती का राजा क्या था? प्रद्योत नाम था। उसको जॉन्डिस हो जाता है, जिसको पांडु रोग बोलते हैं, जॉन्डिस हो जाता है, पांडु रोग। और उसको इलाज के लिए, अब चूंकि उसका जॉन्डिस ठीक नहीं हो रहा था, तो जब आ, मदद मांगा जाता है अवंती के द्वारा, किससे मदद मांगा जाता है? मगध से। तो मगध के राजा थे बिंबिसार और इसने अपने पूरी दुश्मनी या जो भी कहानी है उस सबको भुला करके अपने राजवैद्य जीवक, तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा, जीवक को भी ध्यान में रखिएगा, ये एक चिकित्सक है, ठीक है, वैद्य है, वैद्य है, चिकित्सक है। तो अपने राजवैद्य जीवक को भेजते हैं और जीवक उनके तबीयत को ठीक कर देता है। तो जीवक से भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछ सकते हैं कि जीवक क्या था, तो राजवैद्य था। बिंबिसार किसके दरबार में था, तो बिंबिसार के दरबार में था। या फिर आपसे ऐसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि इनमें से कौन राजवैद्य रहा है एंशियंट प्राचीन भारत में, तो जीवक राजवैद्य रहा है, सुश्रुत राजवैद्य रहा है, चरक राजवैद्य रहा है और धन्वंतरी राजवैद्य रहा है। मैं राजवैद्यों का नाम लिख दूं ताकि आप अपने कॉपी में इसको लिख दें, अलग अलग पीरियड में रहा है। देखो यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि जो भी मैं नाम लिखूंगा वो अलग अलग पीरियड में रहा है, ठीक है, अलग अलग पीरियड में। राजवैद्य, ठीक है, डॉक्टर जिसको आप बोलते हैं डॉक्टर, कौन कौन डॉक्टर था, तो जीवक डॉक्टर था। जीवक क्या था? डॉक्टर था। किसके दरबार में था? बिंबिसार।
ठीक है, जीवक डॉक्टर था बिंबिसार के दरबार में। उसके बाद डॉक्टर और कौन था? डॉक्टर चरक भी था, डॉक्टर चरक भी था और डॉक्टर सुश्रुत भी था, डॉक्टर सुश्रुत भी था। ये दोनों डॉक्टर थे। तो चरक थे कनिष्क में, ठीक है, और सुश्रुत भी इन्हीं के समकालीन थे। और एक और डॉक्टर है, एक और डॉक्टर है धन्वंतरी। धन्वंतरी क्या थे? डॉक्टर थे, याद रखिएगा। और धन्वंतरी किसके समकालीन थे तो या किसके दरबार में थे? तो चंद्रगुप्त द्वितीय के नवरत्न थे ये, गुप्त वंश के चंद्रगुप्त द्वितीय, ठीक है, चंद्रगुप्त द्वितीय के नवरत्न थे, गुप्त वंश के चंद्रगुप्त द्वितीय। ये कनिष्क है, ये बिंबिसार है, अलग अलग टाइम पीरियड का है, याद रखिएगा इस बात को, ठीक है। तो ये डॉक्टर है, इसको आप एक बार ध्यान में रखिएगा, ठीक है। ये डॉक्टर है, ये सारे के सारे, जीवक, चरक, सुश्रुत, धन्वंतरी, ये डॉक्टर है। और कौन कौन किसके दरबार में थे ये भी बात मैंने आपको बता दिया, एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ से पूछे हैं। सुश्रुत, चरक का चरक संहिता किताब का नाम है, सुश्रुत का सुश्रुत संहिता है, उस किताबों का नाम है, आप डॉक्टर ध्यान रखिए, ठीक है। चलिए, तो हम लोग बात कर रहे थे कि ये आ, क्या बोलते हैं, डॉक्टर जीवक को भेजते हैं और जीवक उनको उपचार ठीक कर देता है। किनका? राजा प्रद्योत का, अवंती के राजा प्रद्योत का, ठीक है। चलिए अब आगे देखते हैं हम लोग बिंबिसार के बारे में। यहाँ पे एक और, और पॉइंट देखिए, अगला पॉइंट यहाँ पर बिंबिसार के बारे में क्या देखते हैं कि इसने अंग प्रदेश को, अंग, अब अंग की राजधानी कहाँ थी? चंपा, ये बात हमने बताया। तो अंग को इसने अपने साम्राज्य में मिला लिया, अंग को जीत लिया था किसने? बिंबिसार ने, और अपने साम्राज्य में मिला लिया था। उसके बाद यहाँ पे एक पॉइंट जो एग्जाम में कितने बार क्वेश्चन पूछता है वो ये है कि बिंबिसार की हत्या किसने किया? तो बिंबिसार की हत्या उसके बेटे ने किया, ajat shatru ने बिंबिसार की हत्या कर दी, उसकी बेटे ने ही उसकी हत्या कर दी बिंबिसार को, ठीक है, ये बात समझ में आ गया। तो इसीलिए ajat shatru को पितृहंता भी कहा जाता है। ajat shatru को क्या कहा जाता है? पितृहंता भी कहा जाता है, ये बात ध्यान रखिएगा। और ये क्वेश्चन एग्जाम में पता नहीं कितने बार बना है, बहुत बारी बना है, ठीक है। अब हम लोग बिंबिसार के वो देख लिए, यानी बिंबिसार के बारे में क्या बात किया कि उसने जीवक को भेजा, अवंती के साथ उसकी शत्रुता थी, लेकिन राजा प्रद्योत का रोग ठीक करवाया, अंग प्रदेश को अपने मिला लिया, तीन शादी की, पंजाब, आ, कोसल और लक्ष्मी से तीन शादियां किया इसने, और इस तरीके से अपने साम्राज्य को सुदृढ़ किया। न केवल साम्राज्य को सुदृढ़ किया बल्कि जो साम्राज्य पे होने वाले हमले, संभावित हमले थे, उसको भी रोकने का काम किया। जैसे पास में कोसल है तो कोसल से हमला हो सकता है कहाँ, मगध पे, तो कोसल को अपना दोस्त बना लिया, यानी अपनी संबंधी बना लिया, तो उससे अब हमला का डर रहा नहीं। मद्र से शादी किया तो मद्र को कहीं ना कहीं उस अपना संबंधी बना लिया, तो वो किसी समय में भी आ, अपनी सैनिक सहायता देगा या ऐसे भी सहायता करेगा। उसके बाद लिच्छवी से शादी कर लिया तो लिच्छवी को भी अपना बना लिया। अब लिच्छवी और मगध के बीच में लड़ाइयाँ समाप्त हो गई, क्योंकि बज्जी भी एक मजबूत संघ था, बज्जी भी मजबूत महाजनपद था, और कहीं ना कहीं हर्यंक यानी कि जो बिंबिसार था उसके मन में ये था कि हमें अपने साम्राज्य बढ़ाना है तो हमें अपने आसपास के लोगों के साथ दोस्ती बना के रखना पड़ेगा, ठीक है। तो ये बात भी उनके मन में चल रहा था। उसके बाद उसका बेटा बनता है ajat shatru, कुनिक नाम है इसका, ठीक है, ajat shatru भी कहा जाता है इसे। और ये पितृहंता, पितृहंता कहता है, किस लिए पितृहंता कहा जाता है? क्योंकि ये अपने पिता का हत्या कर दिया था। टाइम पीरियड इसका याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में क्वेश्चन कभी कभी पूछ लेता है इसके टाइम पीरियड से लेकर के। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब देखो ajat shatru ने क्या किया, मतलब कि आ, ये समझ लीजिए कि बिंबिसार जो है ना आसपास में शादी विवाह का एक पूरा का पूरा प्रोग्राम बना करके अपने साम्राज्य को मजबूत किया। और ajat shatru क्या किया कि नहीं नहीं ये सब कुछ नहीं है, ये सब कुछ नहीं है। उसने अब, अब देखो शादी किया किससे, कौशल से, ठीक है। तो कौशल में शादी किया और कौशल से ajat shatru लड़ गया। कौशल महाजनपद से ajat shatru क्या किया, लड़ लिया। और लड़ने के बाद उस क्या बोलते हैं, काशीग्राम के राजा को समझौता के लिए लड़ने के बाद जो किया वो देखो कितना इंपॉर्टेंट है, उसको बड़ा ध्यान से समझना। पर राजा प्रसेनजीत के बेट बहन से बिंदुसार की शादी, बिंबिसार की शादी, सॉरी बिंबिसार की शादी है राजा प्रसेनजीत की बहन से, और राजा प्रसेनजीत की बेटी से बिंबिसार के बेटा का शादी है। अब देखो ये कैसा कहानी बन रहा है। प्रसेनजीत के साथ समझौता कर उसकी बेटी वजीरा के साथ शादी कर लिया। किसकी बेटी? प्रसेनजीत की बेटी से। उसके बाद इसने बज्जी के साथ युद्ध किया और ajat shatru ने बज्जी को भी जीता। तो जहां जहां आप देखिएगा, एक बात ध्यान में रखिएगा कि जहां जहां भी इसके पिता यानी कि जो बिंबिसार था वो अपना संबंध बनाता है, वहां वहां ajat shatru हमला करके विजय प्राप्त करता है उस उस जगह पे, ठीक है। अब चूंकि पितृहंता भी कहा जाता है तो यही बात ध्यान रखिएगा। ajat shatru के बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट और क्या है कि न केवल इसने बज्जी और पर, क्या बोलते हैं प्रसेनजीत यानी कि कौशल को हराया, बल्कि दूसरे तीसरे राज्यों को भी हराया, जैसे काशी, विदेह, मल। ये बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। अब इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ आता है जो ajat shatru के बारे में एग्जाम का क्वेश्चन पूछा जाता है। पितृहंता तो था ही, साथ ही साथ क्या देखते हैं कि बौद्ध संगीति का आयोजन करवाया, पहला बौद्ध संगीति। और आप जानते हैं कि पहला बौद्ध संगीति का आयोजन करवाया था कहाँ? राजगीर में चार सौ तिरासी बीसी में फर्स्ट बौद्ध संगीति। और इसी समय भगवान बुद्ध का महापरिनिर्वाण हुआ था, उनकी मृत्यु हुई थी, और भगवान महावीर का भी निधन हुआ था इसी के समय में। तो पॉइंट, हालांकि भगवान महावीर, भगवान बुद्ध का महापरिनिर्वाण कुशीनगर में होता है, ये अलग पॉइंट है, और भगवान महावीर का पावापुरी में होता है, ठीक है। चलिए, तो चार सौ तिरासी बीसी में बौद्ध संगीति का आयोजन करवाया और फिर इसका बेटा भी इसको मार देता है, मतलब ये अपने बाप को मारा तो इसके बेटा को भी, इसके बेटा ने भी इसको मार दिया। ये सिंपल पॉइंट है, तो ध्यान रखिएगा। ajat shatru से जो पॉइंट एग्जाम में आएंगे वो बड़े इंपॉर्टेंट आएंगे। वो ये आएंगे कि ajat shatru ने अपने बाप की हत्या किया, ajat shatru ने अपने बौद्ध संगीति किया, बज्जी को जीता और कौशल को जीता, और ajat shatru का हत्या उसका बेटा कर दिया उदयन। उदयन के बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि इसने पाटलिपुत्र शहर की स्थापना किया और पाटलिपुत्र को भी अपना राजधानी बनाया। उदयन के बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि इसने पाटलिपुत्र शहर की स्थापना किया और उसे अपना राजधानी भी बनाया उदयन, ठीक है। ये बात आप ध्यान में रखिएगा। चलिए ठीक है, आगे देखते हैं, नागदशक हर्यक डायनेस्टी के अंतिम शासक थे नागदशक। यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम के बन जाते हैं कभी-कभी कि हर्यक डायनेस्टी के अंतिम शासक कौन थे, नागदशक। याद रखिएगा उद्यन से क्वेश्चन कई बार बना है तो इसको आप बिल्कुल भी इग्नोर ना करें, यानी कि वीवीआई ना लिखूं तो इसका मतलब आप इग्नोर कर जाए, ऐसा नहीं है। पाटलिपुत्र की शहर की स्थापना और पाटलिपुत्र शहर को राजधानी बनाना ये उद्यन का काम था, उद्यन ने काम किया था। अब हम लोग बात करते हैं शिशुनाग डायनेस्टी। शिशुनाग डायनेस्टी, शिशुनाग नहीं बेटा शिशुनाग, ठीक है। तो शिशुनाग डायनेस्टी और इसके संस्थापक शिशुनाग ही था, शिशुनाग नहीं शिशु शिशुनाग, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। शिशुनाग का सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि इसने अवंती को जीता था, ठीक है। शिशुनाग का सबसे, शिशुनाग जब भी शिशु बोलता हूं तो सुसु मुझे समझ में आ जाता है, कोई बात नहीं। तो शिशुनाग का सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे महत्वपूर्ण काम है कि इसने अवंती को जीत लिया था। जिस अवंती के साथ इतना दिन का पूरा का पूरा चल रहा था संघर्ष, उसमें अवंती को शिशुनाग जीत लेते हैं और अपनी राजधानी किसको बनाया, वैशाली को बनाया। यहाँ पे ध्यान रखिएगा, वैशाली को राजधानी बनाया। तो आप देखिएगा किस तरीके से राजधानी शिफ्ट हो रहा है, यानी कि पहले पाटलिपुत्र था, अब राजधानी कहाँ है, वैशाली है। तो राजधानी का क्या हो रहा है, शिफ्टिंग हो रहा है, यानी कि राजधानी क्या हो रहा है, शिफ्ट हो रहा है। ये बात भी आप ध्यान में रखिएगा। तो शिफ्टिंग को भी एक बार ध्यान में रखिएगा कि शिशुनाग ने राजधानी को शिफ्ट किया वैशाली। अच्छा, किस लिए शिफ्ट किया, तो देखो पटना एक राजधानी था, वैशाली को राजधानी बना करके पटना को बफर बना लिया, और चूंकि अवंती के साथ लड़ाई था तो पटना को यानी कि राजधानी को सुरक्षित रखना उसको जरूरत था, तो उसने राजधानी शिफ्ट कर दिया कि चलो वैशाली राजधानी बना देंगे, पटना भी, पटना से लड़ेंगे, वैशाली सुरक्षित रहेगा और फिर हम यहाँ पे लड़ाई का जीत और हार की बात करेंगे। इससे क्या होता है कि राजधानी को अगर कोई जीत लेता है तो वो हार माना जाता है और पूरे साम्राज्य पे शासन हो जाता है। पहले ऐसे ही होता था क्योंकि राजधानी ही सब कुछ था, राजधानी को पूरा फोर्टिफिकेशन किया जाता था, उसके अंदर बाजार था, आप जानते हैं राजधानी के अंदर राजा भी रहते थे और प्रजा भी रहती थी, मार्केट लगती थी। तो राजधानी एक बड़ा सा सेगमेंट था, कोई ऐसा पॉइंट नहीं था। तो राजधानी को सुरक्षित करना सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट काम था। हॉलीवुड वगैरह के फिल्मों में आप दिख जाएगा कि किस तरीके से राजधानी वगैरह को सुरक्षित रखना इंपॉर्टेंट पॉइंट था। चलिए ठीक है, आगे बात करते हैं काला अशोक, जो शिशुनाग डायनेस्टी के दूसरे शासक है काला अशोक, जिसको काकवर्ण भी कहा जाता था। एग्जाम में ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन काकवर्ण से आए हैं तो काकवर्ण भी कहा जाता था। इसने सेकेंड बुद्ध काउंसिल करवाया था और कहाँ करवाया था, अपनी राजधानी में करवाएगा। राजधानी कहाँ था, वैशाली। और ये कब था, तीन सौ तिरासी बीसी। तो याद रखिएगा, मैंने आपको कहा था कि प्रथम बुद्धिस्ट काउंसिल जो हुआ था वो चार सौ तिरासी बीसी में हुआ था और सेकेंड बुद्धिस्ट काउंसिल तीन सौ तिरासी बीसी, पूरा सौ वर्ष का डिफरेंस है, याद रखिएगा। और पटना से राजधानी कहाँ आया, यानी पाटलिपुत्र से राजधानी कहाँ आया, वैशाली आया, ये भी बात याद रखिएगा। ठीक है, अब चलिए, अब काकवर्ण ने क्या किया, फिर से राजधानी को पाटलिपुत्र शिफ्ट कर दिया फिर से। चलिए ठीक है, इस वर्ष का अंतिम शासक नंदी वर्धन था। अब जो हम अगला वंश पढ़ रहे हैं वो बड़ा इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, nand vansh.
तो नन्द वंश के बारे में बात करते हैं। देखो नन्द वंश का क्या है, इसके संस्थापक महापद्म नन्द है। बड़ा इंपॉर्टेंट है नन्द वंश के बारे में। इंपॉर्टेंट एग्जाम का क्वेश्चन ये पूछता है कि कौन से वंश के पास सबसे विशाल सेना था, तो नंदों के पास सबसे विशाल सेना था, सबसे विशाल सेना। कहते हैं कि दो अढ़ाई लाख पैदल था या छह लाख पैदल था, पैंतीस चालीस हजार हाथी थे, इतने ही घोड़े थे और, और रथ, रथ थे तीन चार हजार रथ जो महारथी होते थे। मतलब एक विशाल सेना की बात किया गया है इतिहासकारों के द्वारा। मुझे लगता है कि ये कुछ, कुछ तो अपना मन से भी लिख दिए होंगे, क्योंकि उस समय इतनी जनसंख्या भी रही होगी कि नहीं पता नहीं, क्योंकि आज से तीन हज़ार साल पहले की बात कर रहे हैं। लेकिन हम मान लेते हैं कि इसके पास विशाल सेना था। हम लोग पॉइंट्स पे नहीं जाते हैं, यानी कि आंकड़ों पे नहीं जाते हैं, ठीक है। तो सबसे विशाल सेना था। और आप एक बात ध्यान रखिएगा कि सबसे विशाल सेना महापद्मनंद के पास था, और नंद उसके बाद उसका जो दूसरा राजा है धनानंद, दूसरा नहीं कह रहे हैं, अंतिम शासक धनानंद। और धनानंद के समय में सिकंदर का आक्रमण हुआ था। तो ये बात भी आप समझ में लीजिएगा कि विशाल सेना था और सिकंदर का आक्रमण हुआ। अब इस दोनों को मैं कोरिलेट करता हूं, ध्यान रखिएगा। तो धनानंद के पास विशाल सेना था, धनानंद ने जिनसेन की मूर्ति को मगध लाया था, सॉरी महापद्मनंद ने। अब धनानंद के बारे में बात करें तो धनानंद अंतिम शासक था नंदों का, और इसी, इसी ने चाणक्य को अपमानित किया था दरबार में। तो चाणक्य और चंद्रगुप्त मिल, दोनों मिल करके, चंद्रगुप्त मौर्य मिल करके नंद वंश को समाप्त करने के लिए पूरा प्रयत्न किया था और उसको समाप्त भी किया था। और आगे चल करके हम मौर्य डायनेस्टी देखेंगे, ठीक है, धनानंद के बाद ही, याद रखिएगा। तो अंतिम शासक के रूप में क्वेश्चन पूछा है कई बार, तो धनानंद है। अब इसके समय सिकंदर का आक्रमण होता है। तो देखिए सिकंदर के बारे में अगर हम बात करें थोड़ा सा, सिकंदर को थोड़ा सा देख लेते हैं और एग्जाम का क्वेश्चन जो होगा वो भी देख लेंगे। तो सिकंदर के बारे में बात करें तो सिकंदर का जन्म तीन सौ छप्पन ईस्वी में होता है, मैसिडोनिया का रहने वाला है, यूनान, ठीक है, यूनान। जब यूनान एक समय बिल्कुल दिवालिया होने के कगार पे था, यानी कि बहुत ज़्यादा दिक्कत था, लगभग 2013-2014 की बात हम कह रहे हैं, तो उस समय अखबारों में आया था कि सिकंदर का यूनान दिवालिया होने पे है, तो ये बड़ी बात था। तो यूनान हम कह सकते हैं मैसिडोनिया के रहने वाला था सिकंदर। पिता का नाम फिलिप था, पिता का नाम फिलिप था और माता का नाम ओलंपियस था, ऐसे करके कुछ ओलंपियस था माता का नाम, इसको एक बार देख लीजिएगा। और इनकी मृत्यु हुई है 323 ईस्वी पूर्व बेबीलोन में, ठीक है, बेबीलोन में। और भारत पे आक्रमण कब किया? 326 ईस्वी पूर्व में। ये कुछ कहानियां हैं जो एग्जाम के क्वेश्चन बन जाते हैं। अब इसको अगर थोड़ा सा समझेंगे तो कैसे, देखिए सिकंदर मैसिडोनिया से निकलता है, पिता की मृत्यु के बाद 12-13 वर्ष की उम्र में, 16 वर्ष की उम्र में उसको राजा बना दिया जाता है। सिकंदर के गुरु का नाम अरस्तु है, सिकंदर के गुरु का नाम क्या है? अरस्तु है। ये भी एग्जाम का क्वेश्चन कई बार बना है, तो इसको भी ध्यान रखिएगा। तो सिकंदर के गुरु का नाम अरस्तु है। अब सिकंदर यहाँ पे ध्यान रखिएगा 16 वर्ष की उम्र में बनता है, युवा है, लेकिन बहुत प्रखर बुद्धि का है। और अरस्तु जिसका आ, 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 क्या बोलते हैं टीचर होगा, वो कितना प्रखर होगा आप समझ सकते हैं। तो फिर सिकंदर जो है ना मैसिडोनिया से बाहर आगे निकलता है और विजेता बनने के लिए आसपास के राज्यों को, आसपास के देशों को, रियासतों को जीतना शुरू करता है और जीतते जीतते मध्य एशिया होते हुए भारत तक पहुंचता है। तो भारत पहुंचता है उत्तर पश्चिम के रास्ते से और उस समय जो आज का पाकिस्तान अफगानिस्तान का इलाका है उन इलाकों में भारत पे आक्रमण करता है। चूंकि भारत का जो पाटलिपुत्र का इलाका है जो नंदों के पास था, धनानंद के पास था उस समय, उसके पास विशाल सेना था। तो कहते हैं कि सिकंदर जीतते हुए आगे बढ़ना चाहता है, लेकिन उसके जो सेनापति है वो आगे नहीं बढ़ते हैं। अब इतिहासकार इसके दो कारण बताते हैं। पहला कारण ये बताते हैं कि आ, सिकंदर के सेना लड़ते लड़ते थक गई थी और एक होम सिकनेस जैसी जो बात होती है वो उसके अंदर चला गया था, तो कहीं ना कहीं अपने घर वापसी जाना चाहते थे। तो ये मेरे को लगता है कि एक बहाना बनाने वाली बात है, क्योंकि इस वर्ड से ही आपको पता चल रहा होगा कि तुम 10 साल से लड़ रहे हो तो तुमको नहीं होम सिकनेस लगा, ठीक है, तुम इतने सालों से विजय बनते चले जा रहे हो तो होम सिकनेस नहीं लगा, और अभी कुछ दिनों में तुमको होम सिकनेस लगने लगा। तो ये कहीं ना कहीं हम मुझे लगता है कि एक तरीके का बहाना भी हमें समझ में आता है। ये एक बात समझ लीजिए। दूसरा कारण क्या है कि सिकंदर का जो सेनापति थे वो घनानंद के सैनिकों के विशाल सैनिक से डर गए थे। तो ये बात भी आप ध्यान रखिएगा, क्योंकि उसके पास सच में विशाल सैनिक था और ये पता चल गया होगा, और ये इतिहासकारों ने कोट भी किया है कि उसके सेनापति कहते हैं कि हम घनानंद के सैनिकों को मारते मारते मर जाएंगे लेकिन उसकी सैनिक समाप्त नहीं होगी। तो कहने का मतलब है कि इतनी विशाल सेना उसके पास है, तो इस वजह से वो डर गया और डर के वापस हो गया। तो दोनों चीजें आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। और इतिहासकार पहले को ज़्यादा तवज्जो देते हैं कि उसके होम सिकनेस। अब चूंकि सिकंदर को डर के वापस लौटना कैसे लिखे, विश्व विजेता हम लिख दिए हैं तो डर के कैसे वापस जाएगा, तो इसको दूसरा बहाना बना दो। लेकिन सच बात यह है कि वो नंदों से घबरा गया था, नंदों के विशाल सैन्य से उनके सेनापति घबरा गए थे और वापस चला गया था। चलिए, सिकंदर के दो सेनापति थे, यही बात याद रखिएगा। मैं सिकंदर के बारे में कुछ कुछ बातें बता दूं। एक सेनापति का नाम था इनका नियारकस, ठीक है, ये जल सेनापति था, जल सेनापति। और एक सेनापति का नाम था सेल्यूकस, यही सेल्यूकस जो आगे चल करके चंद्रगुप्त मौर्य से लड़ते हैं, ठीक है, ये थल सेनापति थे, थल सेनापति। तो नियारकस जल सेनापति थे और सेल्यूकस क्या थे, थल सेनापति। और जब सिकंदर वापस लौट रहा होता है तो सेल्यूकस के आ, को पूरा साम्राज्य सौंप करके वापस लौट रहा होता है सिकंदर, ठीक है, मतलब जो भारत के आसपास का साम्राज्य है, अफगानिस्तान पाकिस्तान का इलाका का, तो उसको वापस सौंप के लौट रहा होता है। वापस लौटते हुए बेबीलोन में उनकी मृत्यु हो जाती है।
अब सिकंदर के मृत्यु पे दो बातें हैं। एक इतिहासकार कहते हैं कि षड्यंत्र के कारण उसको मृत्यु हो गया, दूसरे कुछ ऐसा कहते हैं कि उसको तबीयत खराब हो गया था, मलेरिया हो गया था। तो मच्छर काटने से सिकंदर मर गया तो बड़ी बात है ना, सिकंदर मर गया मच्छर काटने से, आप समझ रहे हैं ना। लेकिन हाँ हो सकता है, क्योंकि अब अब देखिए अभी कोरोना वायरस चल रहा है, अब आदमी जो है ना अब उसमें तबीयत खराब हो जाता है, ठीक भी होते हैं कुछ लोग का तबीयत ज़्यादा ख़राब हो जाता है तो उनको उनका क्या बोलते हैं कैजुअलिटी भी होती है। तो मतलब ऐसा हो सकता है, इसमें कहीं कोई पॉसिबिलिटी नहीं है। लेकिन इन बातों को इतिहासकार अगर ज़्यादा तवज्जो दे कि मच्छर काटने से सिकंदर मर गया, यानी सॉरी मलेरिया होने से बीमार पड़ने से सिकंदर मर गया, तो थोड़ा सा अलग टाइप का लगेगा। लेकिन फिर भी आ, कहते हैं कि षड्यंत्र के कारण सेनापतियों ने उसे मार दिया, तो ये बहुत पॉसिबल है, क्योंकि उस समय ये बड़ा आम था, मतलब बहुत प्रचलन में कॉमन में था कि सेनापति या मंत्री या कोई क्लोज मार दे और खुद राजा बन जाए, तो ये बड़ा कॉमन था। तो ये भी ये पॉसिबल है और ये भी पॉसिबल है कि उनका तबीयत खराब हो गया होगा, तो दोनों पॉसिबिलिटी यहाँ पे दिखाई देती है और दोनों बात मैंने आपको यहाँ पे बता दिया। लेकिन उसकी मृत्यु कहाँ हुई? बेबीलोन में, ये बात आप ध्यान में रखिएगा, सिकंदर की मृत्यु होती है बेबीलोन में। और ये टाइम पीरियड को ध्यान रखिएगा, सिकंदर से टाइम पीरियड एग्जाम के क्वेश्चन पूछ लेते हैं, भारत पे कब आक्रमण किया, उसकी मृत्यु कब हुई, कहाँ हुई, पिता का नाम कहाँ क्या है, कहाँ का रहने वाला था, कब जन्म हुआ, और एक सबसे इंपॉर्टेंट लड़ाई जो कि पोरस के साथ सिकंदर का होता है, हाइडेपीज की युद्ध या झेलम का युद्ध जो सिकंदर और पोरस के बीच में होता है। पोरस हालांकि इसमें हार जाते हैं, इतिहासकारों के हिसाब से पोरस इसमें हार जाते हैं, और फिर भी पोरस को उसके बहादुरी से खुश होकर के सिकंदर उसकी साम्राज्य को वापस कर देते हैं और कहते हैं कि आप यहाँ पे शासन करें, हमारे झंडे के नीचे शासन करें, यानी मेरे अधीनता को स्वीकार कर लो। तो ये कुछ पॉइंट है जो सिकंदर के बारे में है, जो सिकंदर को लेकर के हमने बात किया, उनके सेल्यूकस और नियारकस के बारे में बात कर लिया, उनके तबीयत खराब होने की भी बात कर ली और षड्यंत्र की बात भी कर लिया, और वो भारत से क्यों लौटे उसके भी दो कारण हमने बता दिए। ठीक है, चलिए तो अब आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ से हम आगे बढ़ेंगे तो मौर्यों के बारे में बात करेंगे, यानी कि मौर्य डायनेस्टी के बारे में बात करेंगे, चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में हम लोग बात करेंगे, क्योंकि आप देख रहे हैं कि नंदों को हम यहाँ पे रिप्लेस कर चुके हैं, यानी कि चाणक्य और चंद्रगुप्त मौर्य मिलकर के धनानंद को रिप्लेस कर दिया है। ठीक है, अब चलते हैं मौर्यों के बारे में। तो अब हम लोग मौर्य के बारे में बात कर रहे हैं और जैसा कि हमने आपको पहले बताया था कि किस तरीके से अशोक का जो पूरा का पूरा साम्राज्य था उसका एक तस्वीर हमने यहाँ पे डाला है। ये अशोक के तस्वीर, अब ये सच है क्या है ये अलग बात है, लेकिन ये अशोक का तस्वीर है, ठीक है। और ये अशोक का साम्राज्य है। आप देख लीजिए नीचे में चोल वंश यानी कि छोटा सा कावेरी तक का इलाका, इधर आप देख लीजिए पूरा हिंदू कुश यानी पूरा अफगानिस्तान, और इधर आप देख सकते हैं कि आराकान योमा जो आ, क्या बोलते हैं म्यांमार का इलाका। इतना बड़ा साम्राज्य कभी किसी भी राजा का नहीं रहा है भारतीय इतिहास में, कभी किसी राजा का नहीं रहा, किसी भी राजा का नहीं रहा है इतना बड़ा साम्राज्य। और इसकी राजधानी कहाँ है? पाटलिपुत्रा। तो ये आप देख लीजिए, ठीक है। किसी भी राजा, औरंगजेब जो कि मुगलों में सबसे ज़्यादा साम्राज्य विस्तार किया था, वो भी आप यहाँ पे देखिएगा अहमदनगर के आसपास रह करके रुक जाते हैं। इधर तो उसकी साम्राज्य छिन्न-भिन्न हो गई थी और कहीं ना कहीं ये भी इसके पास नहीं था क्योंकि मराठा यहाँ पे शासन कर रहा था, ठीक है, मराठा और भी छोटे छोटे टुकड़ों में थे, तो औरंगजेब के पास भी इतना शासन नहीं था। यानी कि अशोक से पहले और अशोक के बाद साम्राज्य इतना बड़ा किसी शासक का नहीं रहा है। और अगर इसकी एरिया देखें तो अभी भारत का वर्तमान में एरिया है बत्तीस लाख तिरासी हज़ार दो सौ तिरसठ किलोमीटर स्क्वायर अभी वर्तमान में एरिया है। और पाकिस्तान और बांग्लादेश को जोड़ दिया जाए तो लगभग 50 लाख किलोमीटर स्क्वायर का एरिया हो जाता है या उससे ज़्यादा। तो उतने बड़े शासन जगह पे ये शासन कर रहा है अशोक। याद रखिएगा, अशोक के बारे में बात हम कर रहे हैं पहले, उसके बाद हम मौर्य डायनेस्टी को शुरू करते हैं। तो चलो मौर्य डायनेस्टी को यहाँ पे शुरू करते हैं। याद ध्यान रखिएगा, मौर्य डायनेस्टी के सबसे पहला राजा है, <clears throat> सबसे पहले मौर्य डायनेस्टी का को हम जानते कहाँ से, और एग्जाम का क्वेश्चन यहाँ से बन जाता है, तो इसको थोड़ा सा एक बार देख ले। मौर्य डायनेस्टी के बारे में जानने का जो स्रोत है वो कुछ इस तरीके से है, आप देखिए। अशोक के अभिलेख, हम अभिलेख के बारे में देखेंगे। पटना से प्राप्त जो खुदाई से प्राप्त हुई कुम्हरार में, आप जानते हैं कि बड़े महल प्राप्त हुए हैं अस्सी खंभों वाला, ठीक है। सिक्के जो प्राप्त हुए हैं और जूनागढ़ अभिलेख से जो बातें हमें मिली है उससे हमें मौर्यों के बारे में जानकारी मिलता है। अशोक का अभिलेख, कुम्हरार, ये सबसे इंपॉर्टेंट है दो। और इधर सबसे इंपॉर्टेंट है मेगास्थनीज की इंडिका, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम का क्वेश्चन है। और चाणक्य का अर्थशास्त्र, ये भी एग्जाम का क्वेश्चन है। विशाख दत्त का मुद्रा राक्षस, ये भी एग्जाम का क्वेश्चन है। बौद्ध साहित्य, जैन साहित्य और पुराणों से। यहाँ रखिएगा ध्यान में, यहाँ पे जो मैंने तीन लिखा है इसको आप समझिएगा। यहाँ पे एक तरफ राइटर का नाम है, दूसरी तरफ किताब का नाम है, और ये एग्जाम का क्वेश्चन कई बार बना है तो इसको आप इग्नोर नहीं करेंगे प्लीज। मेगास्थनीज की इंडिका, चाणक्य अर्थशास्त्र और विशाख दत्त का मुद्रा राक्षस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको बड़े ध्यान से आप देखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए, और ये सारे जो है ना मौर्यों के बारे में बात करते हैं, तो आपसे ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि इनमें से कौन सा साहित्य मौर्यों के बारे में बात करता है, और विशाख दत्त का मुद्रा राक्षस यानी मुद्रा राक्षस आपके ऑप्शन में रहेंगे। और आपको अगर मुद्रा राक्षस के बारे में नहीं पता है तो आपको लगेगा कि कोई राक्षस की बात कर रहा है, नहीं, ये मौर्यों के बारे में बात करेंगे। मौर्य के दरबार में जो षड्यंत्र होते थे उन षड्यंत्रों के बारे में मुद्रा राक्षस बात करता है बड़ा अच्छे तरीके से। अब हम आगे बढ़ते हैं मौर्यों के बारे में। चंद्रगुप्त मौर्य जो मौर्य वंश का पहला शासक है, हम उसके बारे में बात करेंगे। चंद्रगुप्त मौर्य मौर्य वंश का पहला शासक है, याद रखिएगा। और इसे मुक्तिदाता भी कहा जाता है। मुक्तिदाता किस लिए कहा जाता है? क्योंकि इसने मगध को मगध को को धनानंद से या घनानंद से मुक्त करवाया था। मगध को धनानंद या घनानंद से मुक्त करवाया था, इसलिए इसे मुक्तिदाता भी कहा जाता है, इसे मुक्तिदाता भी कहा जाता है। ये बात भी आप ध्यान में रखिएगा एक पॉइंट को अच्छे तरीके से।
अब अगला पॉइंट यहाँ पर यह है, ध्यान में चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में बात कर रहे हैं। चंद्रगुप्त मौर्य का जो सलाहकार है या जो उनका प्रधानमंत्री है, हालांकि ये आगे मिल जाएंगे हमें, उनका नाम क्या है? चाणक्य। चाणक्य यानी कि चाणक्य के सलाह से और चाणक्य के पूरा का पूरा क्या बोलते हैं, उनके योगदान बहुत है चाणक्य का चंद्रगुप्त मौर्य के साथ। उनके योगदान से, उनके सलाह से मौर्य डायनेस्टी की स्थापना करना और मगध पे जीत दर्ज करना, ये एक बड़ी बात था। ये भी बात आप ध्यान में रखिएगा। चलिए, मौर्यों को जब शासन बन जाता है या चंद्रगुप्त मौर्य जब राजा बन जाते हैं तो उनकी लड़ाई जो होती है सेल्यूकस निकेटर से होता है। और यही सेल्यूकस निकेटर जो कि कौन था? सेनापति था। किसका? सिकंदर का। सिकंदर का जो बात हमने पहले बताया, सिकंदर का क्या था? सेनापति था। कौन? सेल्यूकस निकेटर, ठीक है, सिकंदर का सेनापति था। तो सेल्यूकस को हराया, सेल्यूकस को हराया और सेल्यूकस की बेटी हेलेना से शादी कर लिया। देखो यहाँ पे लिखा होगा, ठीक है, हाँ, बेटी हेलेना से क्या कर लिया? शादी कर लिया। किसने? चंद्रगुप्त मौर्य ने, ठीक है, हो गया एक पॉइंट। दूसरा पॉइंट यहाँ पे ध्यान रखिएगा, और चंद्रगुप्त मौर्य सेल्यूकस से क्या क्या लिया वो देखिए, हेरात, कंधार, बलूचिस्तान, यानी कि पाकिस्तान का जो आज बहुत सारा इलाका है वो सेल्यूकस से ले लिया। किसने? चंद्रगुप्त मौर्य ने, और अपने साम्राज्य को आगे बढ़ाने का काम किया, ठीक है। अभी अशोक तक पहुंचे नहीं है तो अपने साम्राज्य को आगे तक बढ़ाने का काम किया, ये बात। और 500 हाथी उपहार में दिए किसे? सेल्यूकस निकेटर को। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट यहाँ पर यह है कि सेल्यूकस निकेटर को हराया था किसने? चंद्रगुप्त मौर्य ने, पहला पॉइंट। और दूसरा पॉइंट ये है कि कंधार और बलूचिस्तान जैसे इलाका सेल्यूकस निकेटर से छीन लिया था। अब उपहार कह रहे हैं, हम कहते हैं छीन लिया, अरे लड़ाई में हार गए तो तुम छीन लिया तुमसे, पॉइंट सिंपल है, ठीक है। तो चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट हमने आपको बताया। अब चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में अगला पॉइंट यहां पे क्या देखते हैं कि चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में सेल्यूकस ने मेगास्थनीज को भेजा था, दूत। मेगास्थनीज जिसके किताब का नाम क्या है? इंडिका, जो हमने शुरू में बात किया कि इनके किताब का नाम इंडिका है। हालांकि इंडिका अभी मिलता नहीं है, उसके रेफरेंसेस के कारण इसको कहा जाता है कि इंडिका नहीं है उपलब्ध, ठीक है। वो जो अलग अलग राइटर्स अलग अलग किताब लिखे हैं और जो रेफरेंस इंडिका का दिया उससे इंडिका के बारे में पता चलता है, ठीक है। चलिए, तो मेगास्थनीज के किताब का नाम है क्या? इंडिका। और मेगास्थनीज किसका राजदूत था? सेल्यूकस का, यूनानियों का राजदूत था। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि यूनानियों का राजदूत था, यूनानी, यूनानी राजदूत मेगास्थनीज। क्वेश्चन कैसे भी पूछे आपको जवाब देना है, या तो वो सेल्यूकस का राजदूत के रूप में क्वेश्चन पूछे या यूनानियों के राजदूत के रूप में क्वेश्चन पूछे, आपको जवाब देना ही देना है बेटा, ठीक है। और इसके किताब का नाम तो बड़ा इंपॉर्टेंट है जैसा कि आप जानते हैं, एक। उसके बाद अगला पॉइंट यह है कि चंद्रगुप्त, अच्छा यूनानियों को चंद्रगुप्त ने सेंड्रोकोस्टस कहा, यह क्वेश्चन एग्जाम में बन जाता है, याद रखिएगा। और विलियम जोन्स ने चंद्रगुप्त को सेंड्रोकोटस को चंद्रगुप्त कहा। अब यहां पे ध्यान दीजिएगा कैसा मैंने जो लिखा है, अगर आपको समझ में नहीं आया तो मैं बताता हूं।
यूनानी चंद्रगुप्त को सेंड्रोकोटस कहा करता था, यूनानी। अब सेंड्रोकोटस, अब हर जगह जहां भी यूनानी साहित्य सेंड्रोकोटस सेंड्रोकोटस जैसे शब्द लिखे हुए हैं, तो सेंड्रोकोटस था कौन? तो एक विलियम जोन्स जैसे विद्वान थे आधुनिक भारत में, एशियाटिक सोसाइटी वाले, यहाँ पे आधुनिक भारत में, आधुनिक भारत, ठीक है। और विलियम जोन्स कौन है? एशियाटिक सोसाइटी वाला, एशियाटिक, एशियाटिक सोसाइटी। यहाँ पे ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन एग्जाम का बन जाता है, कई बार बना है, ठीक है। एशियाटिक सोसाइटी का स्थापना किया था किसने? विलियम जोन्स ने, ठीक है। तो विलियम जोन्स जो एशियाटिक सोसाइटी का स्थापना किया था, इसने सेंड्रोकोटस की पहचान, सेंड्रोकोटस की पहचान किससे किया? चंद्रगुप्त से किया कि नहीं सेंड्रोकोटस और कोई नहीं बल्कि चंद्रगुप्त था। तो ये बात मेरा कहने का था और यही बात मेरे लिखने का आशय था, ठीक है। चलिए आगे, चंद्रगुप्त के समय में सुदर्शन झील का निर्माण हुआ, कहाँ किया गया? गुजरात में। चंद्र सुदर्शन झील का निर्माण सौराष्ट्र, ठीक है, सौराष्ट्र के राज्यपाल ने करवाया था। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन एग्जाम का बन जाएगा। चलिए आगे, चंद्रगुप्त के प्रमुख सलाहकार कौन थे? चाणक्य थे। ये बात मैंने आपको पहले बताया कि चंद्रगुप्त के प्रमुख सलाहकार कौन थे? चाणक्य थे। और चंद्रगुप्त किस धर्म को मानता था? तो ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार बना है, चंद्रगुप्त किस धर्म को मानता था? तो जैन धर्म को मानता था। और यहाँ पे एक बात आपको बता दूं कि ये कहानी है कि चंद्रगुप्त के समय में, मेरी बात को अच्छे तरीके से समझिएगा, चंद्रगुप्त के समय में मगध में अकाल आया था। चंद्रगुप्त के समय क्या हुआ था? मगध में अकाल आया था बारह वर्षों का। तो चंद्रगुप्त क्या करता है कि मगध को छोड़ करके, यानी कि वो देख नहीं पा रहा था कि हमारा जनता इस तरीके से भूखे मर रहा है, तो वो मगध को छोड़ करके और कर्नाटक श्रवण बेलगोला चला जाता है। कहाँ चला जाता है? श्रवण बेलगोला कर्नाटक चला जाता है। ये क्वेश्चन जो जो मैं बोल रहा हूँ सब एग्जाम के क्वेश्चन है जो कहानी में सुना रहा हूँ। तो चंद्रगुप्त अकाल के कारण कहाँ चला जाता है? श्रवण बेलगोला कर्नाटक। और वहां पे संलेखना विधि से, जो बात हमने आपको जैन धर्म में बताया था, या संथारा प्रथा से अपने प्राण को त्याग करता है। कौन? चंद्रगुप्त मौर्य, ठीक है। कहाँ? श्रवण बेलगोला में। और संलेखना प्रथा क्या होता है? उपवास रह के त, आ, आ, क्या बोलते हैं, शरीर का त्याग करना। तो शरीर का त्याग करता है चंद्रगुप्त मौर्य, ये बात आप ध्यान में जरूर रखेंगे। मगध में अकाल आने के बाद कहाँ त्याग करते हैं? श्रवण बेलगोला कर्नाटक में। और श्रवण बेलगोला के बारे में हमने क्या कहा था कि यहाँ पे गोमतेश्वर का मूर्ति है या बाहुबली का मूर्ति है एक। और दूसरा मैंने क्या कहा था कि महामस्ताभिषेक श्रवण बेलगोला में गोमतेश्वर या बाहुबली की का जो एक त्योहार मनाया जाता है, महामस्तक अभिषेक बाहुबली, ठीक है, या गोमतेश्वर, श्रवण बेलगोला, याद रखिएगा, अच्छे तरीके से एग्जाम का क्वेश्चन बना है। चलिए अब इसके बाद चंद्रगुप्त मौर्य के बाद आता है बिंदुसार। मतलब देखो, अगर मौर्य वंश बहुत मजबूत बना तो उसके पीछे कारण क्या है कि एक से एक शासक मजबूत आते चले गए।
जैसे चंद्रगुप्त आया, फिर बिंदुसार आया, उसके बाद आप देख रहे हैं कि अशोक आया। तो ये बड़े बड़े शासक एक के बाद एक चले आ रहे हैं, चले आए और उसने साम्राज्य को सुदृढ़ करना किया। जैसे कि अगर हम इसको मुगलों से अगर एक बार जोड़ दे तो मुगलों में हम क्या देखते हैं कि बाबर आया जो बड़े मजबूत था, हुमायूं तो कमजोर था। हुमायूं को हम इसलिए पढ़ते हैं क्योंकि वो अकबर का बाप था और कोई बात नहीं है, ठीक है, स्पेशल बेटा हुमायूं को लेकर के। तो बाबर मजबूत था और बाबर के ठीक बाद अकबर आ जाता है, यानी हुमायूं के कुछ पीरियड के बाद, और अकबर बहुत मजबूत शासक था। तो उसने ऐसा साम्राज्य का नींव डाल दिया कि जहांगीर और शाहजहां उसी नींव पे चला और फिर औरंगजेब उसको और आगे बढ़ाया। यानी कि औरंगजेब भी देखिए, औरंगजेब को अगर एक शासक के रूप में उसकी पूरी की पूरी तुलना की जाए अकबर से, तो उसके विजय में और उसके शासन करने के तरीके में, मतलब शासन का जो एक प्रभाव था वो अकबर से कम नहीं था। बस अकबर उदार था और एक कट्टर था, यही एक अंतर है। नहीं तो औरंगजेब भी शासन, शासक के मामले में एक बेहतरीन शासक में गिनती आता है। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। बिंदुसार के बारे में हम लोग बात करते हैं तो बिंदुसार को अमित्र घात कहा जाता है। क्या कहा जाता है? एमेट्रियोकोटस, इंग्लिश में बोलते हैं अमिट्रियोकोटस। देखिए अमित्रघात या अमिट्रियोकोटस, बिंदुसार को अमिट्रोकोटस कहा जाता है, ठीक है। जैन साहित्य में इसे सिंहसेन कहा गया। जैन साहित्य में क्या कहा गया? सिंहसेन कहा गया, ठीक है। चलो आगे, हाँ यहाँ पे लिखा हो ना अमिट्रोकोटस, तो लिख दिया मैंने, ठीक है। आगे उसके बाद बिंदुसार के बारे में क्या है कि इसके समय में तक्षशिला में विद्रोह हुआ था, तक्षशिला में। और ये क्वेश्चन एग्जाम में कितने बार बना है कि तक्षशिला में किसके समय विद्रोह हुआ था, तो बिंदुसार के समय में। अब पॉइंट आता है तक्षशिला क्या है, तो तक्षशिला राजधानी भी आप जानते हैं और भारत का नहीं दुनिया का पहला यूनिवर्सिटी है तक्षशिला। इसी यूनिवर्सिटी से चाणक्य पढ़ के आए थे, इसी यूनिवर्सिटी से चरक भी पढ़ के आए थे, चंद्रगुप्त भी। तो ध्यान रखिएगा तक्षशिला यूनिवर्सिटी दुनिया का पहला यूनिवर्सिटी है और वर्तमान में वो कहीं ना कहीं पेशावर उशावर का इलाका है, इस्लामाबाद के आसपास का इलाका है वर्तमान में, ठीक है, पाकिस्तान में। तो तक्षशिला में विद्रोह हुआ था और इस विद्रोह को दबाने के लिए अशोक को भी भेजा था और अशोक का एक भाई था सुसीम, उसको भी भेजा था। तो अशोक और सुसीम भेजा था। और जिस समय अशोक को, ये बात मैं आगे अशोक में बताऊंगा कि जिस समय अशोक को तक्षशिला का विद्रोह को दबाने के लिए भेजा गया था, उस समय अशोक अवंती का राज्यपाल था, अवंती का मध्य प्रदेश में उसका राज्यपाल था। तो और जब विद्रोह दब गया यानी दबा दिया गया, तो अशोक को अवंती और तक्षशिला दोनों का गवर्नर बना दिया गया। ये भी बात आप समझ लीजिएगा, ठीक है। यानी दोनों चीजें अशोक के डायरेक्ट प्रभाव में आ गया और वहां पे उसकी देखरेख में चीजें चलनी शुरू हो गई। और फिर जब बिंदुसार की मृत्यु होती है तो फिर अशोक राजा बनता है, उसकी भी कहानी हम आपको बताएंगे, लेकिन पहले बिंदुसार को निपटा दे।
तो सुसीम और अशोक को बारी बारी से विद्रोह के लिए भेजा, तक्षशिला में हमने बात आपको किया। चलिए एक और क्वेश्चन बन जाता है एग्जाम के, मिस्र के शासक टॉलमी द्वितीय ने फिलेडेल्फस को, ठीक है, फिलेडेल्फस, टॉलमी द्वितीय फिलेडेल्फस सॉरी ने डायनोसिस को इसके दरबार में भेजा था और ये राजदूत था, है ना, राजदूत था डायनोसिस। कहाँ का राजदूत था? मिस्र का राजदूत था, मिस्र का राजदूत था डायनोसिस, इसके दरबार में आता है। किसके दरबार में? बिंदुसार के दरबार में। यह क्वेश्चन एग्जाम में बन जाता है। और ये बात ध्यान रखिएगा कि इसने आजीविकों को संरक्षण दिया। आजीवक भी एक तरीके का सेक्ट था, जैसे बौद्ध जैन थे उसी तरीके से आजीवक था। और आजीवक संप्रदाय के जो संस्थापक थे वो थे, चलिए हम आजीवक संप्रदाय के संस्थापक जब अभी याद आ जाएगा मैं आपको बता दूंगा, ठीक है, मेरे ध्यान में रहेगा। तो आजीवक संप्रदाय को बिंदुसार ने क्या किया था? संरक्षण दिया था आजीवकों को, ठीक है। आगे हम लोग बात करते हैं मखली गोसाल। आजीवक संप्रदाय के जो संस्थापक थे वो मखली गोसाल थे। आजीवक संप्रदाय के संस्थापक कौन है? मखली गोसाल। इसको आप अच्छे तरीके से याद रखिएगा, एग्जाम का क्वेश्चन बना है, वीवीआई है, ठीक है। मुझे याद नहीं आता, अब याद आ गया तो मैंने बता दिया। अब चलिए अब अशोक के बारे में बात करते हैं। अशोक का टाइम पीरियड जरूर याद रखिएगा, 269 से 232। कहीं कहीं अशोक के टाइम पीरियड में 272 दिया होगा, उसको आप बिल्कुल नहीं मानेंगे, आप 269 ही मानेंगे, ठीक है, क्योंकि एग्जाम का क्वेश्चन अगला ये भी बनता है कि कलिंग लड़ाई अशोक के राज्यारोहण के कितने साल बाद हुआ था, तो 8 साल बाद। और कलिंग की लड़ाई आप जानते हैं 261 में हुआ था, तो 269, 8 साल, 261, पीछे चलो ना, क्योंकि बीसी में मैंने बताया था ना कि पीछे चलना है। तो आप देखिए उनहत्तर है, अड़सठ होगा, उसके बाद सड़सठ होगा, 67 होगा, 66 होगा, उसके बाद 65 होगा, 64 होगा, 63 होगा और 62 होगा, तो ये 8 साल हो गया, ठीक है। और फिर 61 यानी कि 8 साल बाद क्या होता है, कलिंग की लड़ाई। तो इस हिसाब से आप देख लीजिएगा 269 ही आप अशोक के टाइम पीरियड को मानेंगे, 272 नहीं मानेंगे किसी हाल में। तो 269 से 232 अशोक का शासनकाल है, बीसी, बीसी देखिएगा, ठीक है। चलिए आगे बात करें अशोक, ध्यान रखिएगा अशोक के बारे में बहुत सारा कहानियां हैं जो मैं आपको बताऊं कि अशोक शासक जो बनना था उससे पहले इसने अपने 99 भाइयों की हत्या किया था, 99 भाइयों का, इतिहासकार ऐसे कहते हैं, और सभी को मार करके और कुएं में फेंक दिया था, पटना के अगम कुआं में, कहते हैं कि वहां पर सबको फेंक दिया था। थोड़ा सा आश्चर्य लगता है, अरे एक दो भाई को मारा तो ठीक है, सबसे पहले तो बिंदुसार को 99 को बेटा था, ये आप ध्यान रखिएगा, मतलब कहानी 99 बेटा था उसको, कितने बीवी होंगे पता नहीं। उसके बाद ये देखिए कि अपने सभी भाइयों को मारना, 99 भाइयों को मारना, ये अपने आप में बड़ी बात है। अरे एक को मारा, दो को मारा, बाकी सतर्क हो जाएगा ना, अरे भाई बा सब निपट रहा है, क्या बात है, भाई बा सब निपट रहा है, अब चार को मारा, दस को मार दिया, फिर भी सब सतर्क हो जाना, पचास को मार दिया, अब तो सतर्क हो जाए, पचास मर गया, अब क्या बात है, तो सतर्क तो हो जाओ, बाकी के उनचास तो सतर्क हो जाओ, पचास मर गया है। तो ये कुछ अतिशयोक्ति लगता है मुझे सुनने से। आप खुद समझिए ना, सौ को मार देना है, निन्यानवे भाई को सॉरी मार देना, पचास को मार दिया तो अगला दस को मार दिया, उसी में एक दो को मारेगा तो हाहाकार मच जाएगा। राजकुमार को न मर रहा है भाई, छोटा आदमी तो नहीं मर रहा है कि कोई बीमारी से मर गया, राजकुमार उसके लिए तो पूरा का पूरा व्यवस्था होगा। तो है ऐसा, चलो कोई नहीं। तो अशोक को संघर्ष करना पड़ा अपनी गद्दी पाने के लिए। अशोक उज्जैन, सॉरी मैंने अवंती बताया था, माफ कीजिएगा, अशोक उज्जैन का प्रशासक था। मैं फिर से बताऊं, मुझे माफ कीजिएगा, मैंने अवंती बताया था, अशोक उज्जैन का प्रशासक था, याद रखिएगा। और बाद में उसे तक्षशिला का भी प्रशासक बना दिया, जो मैंने आपको बताया कि जब उसने विद्रोह दबाया था तो उसे तक्षशिला का भी प्रशासक क्या कर दिया गया, बना दिया गया था। ठीक है, चलिए उसके बाद अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट जो मैंने पहले चर्चा कर दिया वो ये है कि अशोक अपने शासन के आठवें वर्ष में दो सौ इकसठ बीसी में कलिंग का युद्ध लड़ा था और कलिंग का एक महान युद्ध था। इस कलिंग के युद्ध के बारे में मैं आपको कुछ छोटी सी बातें बता दूं। सबसे पहले बताऊं कि ये तेरहवें शिलालेख में इसका वर्णन है। ये क्वेश्चन एग्जाम में कितने बार बना है जिसका कोई हिसाब नहीं है। तेरहवें शिलालेख में कलिंग के युद्ध का वर्णन है, ये क्वेश्चन एग्जाम में कितने बार बना है, इसको आप यहाँ रखिएगा। एक दूसरी बात यह है कि कलिंग का राजा खारवेल, ठीक है, और कलिंग के युद्ध में कहा जाता है, कलिंग जो कि वर्तमान में उड़ीसा का राज्य क्षेत्र है, कहा जाता है कि उस युद्ध में एक भी पुरुष नहीं बचा था, एक भी पुरुष नहीं बचा था और महिलाएं तलवार लेकर के युद्ध करने के लिए चली आई थी और इससे अशोक का मन बहुत ज़्यादा दहल गया। हालांकि अशोक युद्ध जीत गया था, अशोक युद्ध में विजय प्राप्त कर लिया, लेकिन उसका हृदय में बहुत बड़ी परिवर्तन हुआ इस युद्ध के बाद। अच्छा ठीक है, तो क्या हृदय में परिवर्तन हुआ तो क्या कलिंग को छोड़ दिया अशोक ने? ऐसा नहीं किया। अशोक ने कलिंग को नहीं छोड़ा, कलिंग को अपने कब्जे में रखा, लेकिन उसका हृदय परिवर्तन हो गया। अब वो लड़ाई नहीं करना चाहता था, अब वो लड़ाई के जगह पे भाईचारा से बातों को आगे बढ़ाना चाहता था। तो दूसरा पॉइंट यहाँ पर एक और है, मैं काउंटर मतलब थोड़ा सा क्या बोलते हैं उसको, काउंटर कर रहा हूं। दूसरा पॉइंट ये है, तो भाई बचा क्या था जीतने के लिए जो वो लड़ता? बचा भी तो कुछ नहीं था। साउथ का एक छोटा सा क्षेत्र बचा था, चोलो वोलो का, चेरो का, तो वही बचा था ना, बाकी तो अब नहीं दिख रहा है। बाकी तो हमें दिख रहा है हिंदू हिंदू कुश जो कि वहाँ पे हेरात, कंधार, बलूचिस्तान सब आप जीत लिए हैं, अफगानिस्तान का इलाका आप जीते हुए हैं, यहाँ पूरा पाटलिपुत्र सब जीते हुए हैं, इधर आप पूरा जो वर्तमान में बांग्लादेश और इधर अराकान योमा तक यानी कि म्यांमार के इलाका तक आप जीते हुए हैं, नीचे में आप जीत लिए हैं कावेरी नदी तक, तो फिर बचा क्या है? बचा भी तो नहीं है जीतने के लिए। तो अगर आपका हृदय परिवर्तन हो गया तो आप कलिंग को छोड़ देते, अब कलिंग को आप नहीं छोड़े हैं तो इसका मतलब आपके हृदय परिवर्तन नहीं हुआ है। लेकिन ये सब बातें सिर्फ काउंटर करने के लिए है, पॉइंट यहाँ पर यह है और आपको बताने के लिए, किस लिए कि आपको याद रह जाए जो मैं बता रहा हूं।
पॉइंट यहाँ पर यह है कि अशोक ने कलिंग का युद्ध जीता, ठीक है, और कलिंग के युद्ध के बाद उसका हृदय परिवर्तन हुआ, और हृदय परिवर्तन इतना बड़ा हुआ कि अब वो लड़ाई को छोड़ दिया, यानी कि लड़ाई को छोड़ दिया। तो क्या लड़ाई को छोड़ा तो सेना भंग कर दिया? सेना भंग नहीं किया, कलिंग को नहीं छोड़ा, लेकिन हृदय परिवर्तन हो गया। ये कैसा हृदय परिवर्तन है भैया? गुड़ खाए गुलगुल्ले से परहेज, गुड़ खाए गुलगुल्ले से परहेज, मतलब कि आप ध्यान में रखिएगा इस बात को। तो कहानी यह है कि अशोक का हृदय परिवर्तन होता है कलिंग के युद्ध के बाद। चलिए, एक दूसरा पॉइंट यह है कि कलिंग के युद्ध का वर्णन तेरहवें शिलालेख में, जो बात हमने आपको पहले बताया। चलिए ठीक है, और इस युद्ध के बाद जब उसका हृदय परिवर्तन होता है तो वो बौद्ध धर्म को अपना लेता है और उपगुप्त नामक भिक्षु जो है ना उसे बौद्ध धर्म में परिवर्तित कर लेते हैं। और ये भी वीवीआई एग्जाम का क्वेश्चन है, यानी कि अशोक अब बौद्ध धर्म को अपना लेता है। बुद्धम शरणम गच्छामि वाली कहानी जो आप देख रहे हैं ना, धम्मम शरणम गच्छामि, बुद्धम शरणम गच्छामि वाली जो कहानी है वो चलना शुरू हो जाता है किनके साथ? अशोक के साथ। और अशोक अब क्या कहता है? अशोक कहता है कि अब हम लड़ाई झगड़ा नहीं करेंगे, लड़ाई झगड़ा के जगह अब हम भाईचारा से अपने साम्राज्य पे शासन करेंगे और अपने साम्राज्य को चलाएंगे। यानी कि यहाँ पे लिखा हुआ है जो, सॉरी मैं बिंदुसार कर दिया, सॉरी, ठीक है, यहाँ पे आप लिखा हुआ है कि वो युद्ध का त्याग करके भेरी घोष की जगह, भेरी घोष का मतलब होता है युद्ध, युद्ध के जगह धम्म घोष, धम्म घोष मतलब शांति, ठीक है, शांति को वरीयता दिया और शांति के साथ काम करना शुरू किया। इसने अपने धम्म के प्रचार के लिए धम्म महामात्र की नियुक्ति की। ये एक अधिकारी है, अधिकारी ये दरअसल साम्राज्य में धार्मिक धम्म महामात्र जो है ना वो धार्मिक जो व्यवस्था से शासन चल रही है कि नहीं, लोग चीज़ों को मान रहे हैं कि नहीं मान रहे हैं, उसको देखरेख के लिए धम्म महामात्र का पॉइंट मतलब ये अधिकारी नियुक्त किया गया था। दरअसल धम्म था क्या, तो अगर धम्म के बारे में बात करें हम कि धम्म क्या था, अशोक का धम्म, तो अशोक का धम्म कुछ नहीं, नैतिक नियमों का एक कोड ऑफ कंडक्ट था, यानी कि नैतिक नियमों का संग्रह था, नैतिक नियमों का नियमों का संग्रह था इसका धम्म। किसका धम्म? अशोक का धम्म। और वो नैतिक नियम क्या-क्या थे, अगर इसके बारे में बात करें तो यहाँ पे आप देखिए, धन इकट्ठा नहीं करना, धन इकट्ठा नहीं, ठीक है, भोज देना, भोज देना, दान करना, दान करना, अहिंसा, अहिंसा, पशुबद्ध नहीं, पशु का वध नहीं होगा। पशु का वध का मतलब वो जैसे होता था ना शिकार विकार, वो सब रुक गया। कहते हैं कि अशोक के जो किचन था उसमें मौर्यो मोर को या फिर हिरण वगैरह का जो मांस बनता था वो सब बंद करा दिया गया, तो पशु वध नहीं होगा, ठीक है। एक दूसरे के साथ सम्मान, यानी बड़ों को सम्मान, बड़ों को सम्मान करना है, ठीक है। धर्म के हिसाब से अपने आचरण रखना है, यानी आचरण अच्छा हो, आचरण अच्छा हो, मतलब जो भी आप अच्छी बातें यहाँ पे है वो आप लिख सकते हैं, वही नैतिक नियम है जो अशोक ने बताया, ठीक है। और अशोक ने कहा कि हिंसा नहीं करना और पशुवध नहीं करना, तो उन्होंने जंगली जो जंगल में रहने वाले लोग थे, शिकारी लोग, उसको भी कहा कि आप ये बात अगर मानिए। लेकिन यहाँ पे देखिए जंगली लोगों को, यानी जंगल में रहने वाले लोगों को मनाने के लिए अशोक ने एक धमकी भी देता है कि आप पशुवध नहीं करेंगे और अगर पशुवध किए, पशुवध किए तो फिर, मतलब पशुवध किए तो फिर का मतलब क्या, मतलब हमारा सेना समाप्त नहीं हुआ है, आपको आपको सबक सिखाया जा सकता है। तो यानी कि पॉइंट यहाँ पर यह है कि इसने धम्म के पूरे के पूरे बेहतर तरीके से अपनाने की बात की, दान करने की बात किया, जन्मदिन पे भोज की बात किया, मृत्यु पे भोज की बात किया, धन इकट्ठे से मना कर दिया, एक दूसरे से लड़ने से मना कर दिया, अहिंसा की बात करने की बात की, पशुवध उनको नहीं होगा। ये सारा पॉइंट यहाँ पर उसने करना शुरू कर दिया अशोक ने उस अपने धम्म में, जो कि भगवान आ, क्या बोलते हैं, बौद्ध भी इसी तरीके की बात करते हैं। और आप जानते हैं कि अशोक हीनयानी है, यानी कि हीनयान धर्म इस समय तक दो भागों में बटा भी नहीं था बौद्ध धर्म, तो हीनयानी भी है अशोक, ये भी बात आप अच्छे तरीके से समझिएगा। तो अशोक का धम्म यही था जो बात मैंने यहाँ पे बताया। अब यहाँ पे देखिए तो धम्म महामात्र की नियुक्ति करता है क्या कि भाई देखो कि इस हिसाब से चल रहा है कि नहीं चल रहा है समाज, इसके लिए, ठीक है। और यहाँ पे जो ब्राह्मणवादी व्यवस्था है उसको बिल्कुल इग्नोर कर देता है, उसको एकदम परे हटा देता है, साइड हटा देता है। तो कहीं ना कहीं एक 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 जो समाज के कुछ वर्ग है, खास करके जो ब्राह्मणवादी व्यवस्था को मानने वाले वर्ग है, उसमें एक रोष भी उत्पन्न होता है। इसलिए देखिएगा अशोक के मरने के बाद सारा धर्म खत्म हो जाता है और फिर से एक बार वही व्यवस्था शुरू हो जाती है जब शुंग और कण्व आ जाते हैं तब, ठीक है। चलिए आगे, अशोक का नाम अशोक, मतलब अशोक का नाम अशोक है, ये बात मास्की और गुर्जरा अभिलेख से मिलता है कि मास्की और गुर्जरा अभिलेख में अशोक का नाम अशोक दर्ज है। अभिलेख में हम बताएंगे कहाँ कहाँ कौन सा अभिलेख है। तो अशोक का नाम अशोक दर्ज किसमें है? मास्की और गुर्जरा अभिलेख में अशोक का नाम अशोक दर्ज है, एक। तो बाकी सभी जगहों पे क्या है अशोक का नाम? तो देव देवा नाम पियदसी है, इसका मतलब होता है देवताओं का प्यारा, यानी बाकी जगहों पे देवा नाम पियदसी कहा गया है किसको? अशोक को। और ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार बना है, बहुत बारी बना है, तो इस बात को आप ध्यान में रखेंगे कि अशोक का नाम अशोक मास्की और गुर्जरा अभिलेख से हमें मिलता है, बाकी अभिलेखों में इसे देवा नाम पियदसी या देवताओं का प्यारा माना जाता है। हो गया पॉइंट। चलिए अशोक का बेटी और उसका बेटा संघमित्रा और महेंद्र, इसके बारे में छोटी सी कहानी आप लोगों ने पढ़ा होगा, अगर पढ़ा होगा तो। ये श्रीलंका जाते हैं और श्रीलंका में बौद्ध वृक्ष भेजते हैं, यानी कि क्या बोलते हैं, जो बोध गया से बौद्ध वृक्ष है उसको लेकर के श्रीलंका जाते हैं, उसके कुछ मतलब बोध वृक्ष का छोटा सा पीपल का पौधा लेकर के वहां से, वहीं से जहां भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, संघमित्रा और महेंद्र जाते हैं श्रीलंका और वहां पे बौद्ध धर्म की प्रचार प्रसार करते हैं। इस तरीके से अशोक पूरे भारत में और पूरे दुन, दुनिया में आसपास के देशों में बौद्ध धर्म का प्रचार करता है। अशोक के प्रयासों से और आगे चल करके कनिष्क के प्रयासों से बौद्ध धर्म जो है ना अफगानिस्तान से लेकर के और जापान तक फैल जाता है और बहुत अच्छे तरीके से फैलता है। आपको हम बता दें कि हमारे देश से बौद्ध धर्म का संख्या बहुत कम है, लेकिन आप तिब्बत में चले जाएं, म्यांमार चले जाएं, थाईलैंड चले जाएं, कंबोडिया चले जाएं, लाओस चले जाएं, उसके बाद आप वहाँ पे चाइना चले जाएं, उसके बाद आगे चले जाइए तो जापान चले जाएं, कोरिया चले जाएं, यहाँ पे बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार बहुत है। इधर पश्चिम चले जाए तो अफगानिस्तान में बौद्ध धर्म का सबसे पुराना बड़ा मूर्ति जो बमियान का, जिसे बौद्ध क्या बोलते हैं, तोप से उड़ा दिया गया आतंकवादियों द्वारा, तो वो भी वहाँ पर सबसे बड़ा मूर्ति मिला था, पत्थर का मूर्ति। तो ये बात ध्यान रखिएगा कि बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार कितना हुआ और पूरे दुनिया में बौद्ध धर्म मानने वाले लोग हैं और बौद्ध धर्म अहिंसा और उनके जो विचार हैं वो हम लेकर के पूरे दुनिया में फैलाए हैं। अशोक ने फैलाया, कनिष्क ने फैलाया और हम लोग भी इसको फैलाते हैं। हमारे जो भी रिप्रेजेंटेटिव है जब भी जाते हैं दुनिया में तो बौद्ध और बौद्ध से जुड़े हुए या जैन या जैन से जुड़े हुए चीज़ों का प्रचार प्रसार करते हैं। तो ये बात आप ध्यान में रखिएगा भगवान अशोक के बारे में। और अशोक मौर्य वंश का अंतिम शासक कौन है? बृहद्रथ है। मौर्य वंश का अंतिम शासक बृहद्रथ है। तो अशोक के बारे में जो मैंने बात किया ये एग्जाम का क्वेश्चन है। अशोक का जो आ, पूरा का पूरा एरिया था वो मैंने शुरू में बता दिया कि कितने बड़े साम्राज्य पे अशोक शासन करता है, ये मैंने आपको पहले बता दिया है, ये बात आप ध्यान में रखिएगा। अब चलिए हम देखते हैं अशोक के अभिलेखों के बारे में, अशोक का अभिलेख के बारे में। एक मिनट थोड़ा सा देखता हूं मैं। अशोक का अभिलेख, यहाँ पे देखिए अशोक के अभिलेख देखते हैं। इसके तीन तरीके का अभिलेख हमें दिखाई पड़ता है। एक है शिलालेख, यहाँ पे लिखा हुआ है रॉक एडिक्ट, पिलर एडिक्ट और केव एडिक्ट। शिलालेख, स्तंभ लेख और गुहा लेख, ठीक है। यहाँ पे अगला एग्जाम का क्वेश्चन है कि अशोक का अभिलेख किस भाषा में है? प्राकृत भाषा में। भाषा प्राकृत है और लिपि क्या है? ब्राह्मी है। अगर भाषा और लिपि में आपको दिक्कत हो रहा है तो मैं आपको एक छोटा सा बात बता दूं जो हो सकता है कि आपको थोड़ा सा लगे कि हाँ चलो कुछ अलग है, जानते होंगे कुछ बच्चे, मैं आपको बताता हूं। जैसे देखिए, भाषा हमारी अगर हिंदी है तो लिपि देवनागरी है, देवनागरी है, ठीक है। और यहां पे अगर भाषा इंग्लिश है, लिख देता हूं इंग्लिश, तो यहां पे इसका लिपि स्क्रिप्ट रोमन है, ठीक है। मतलब ये कि ए बी सी डी से लेकर के जेड का प्रयोग इंग्लिश लैंग्वेज में भी होता है, फ्रेंच में भी होता है, स्पेनिश में भी होता है और दूसरे जगह भी होता है। तो इन भाषा अलग है, इंग्लिश भाषा अलग है, फ्रेंच भाषा अलग है, स्पेनिश भाषा अलग है, लेकिन इन सब की लिपि क्या है? रोमन। उसी तरीके से हिंदी भाषा अलग है, ठीक है, मैं बता दूं मैथिली भाषा अलग है, मानते हैं इस बात को आप, मैथिली भाषा अलग है। उसके बाद और भी भाषा आप हिंदी से रिलेटेड हम कर सकते हैं, लेकिन उसकी लिपि क्या है? देवनागरी, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखिएगा कि लिपि और भाषा ये एक पॉइंट होता है जिसको आपको समझना होगा। और अगर आप व्हाट्सएप में लिखते हैं, व्हाट्सएप में लिखते हैं कि कैसे हो, कैसे हो, तो भाषा क्या हुआ? भाषा हुआ हिंदी, कैसे हो, ये इंग्लिश भाषा नहीं हुआ, लेकिन लिपि क्या हुआ? रोमन। समझ में आ गया? अब अगर आप ऐसे लिखते हैं how are you, how are you, ठीक है, कैसे हो, भाषा क्या है? अंग्रेजी। How are you, भाषा क्या है? अंग्रेजी। लिपि क्या है? देवनागरी। देवनागरी लिपि में अगर अंग्रेजी भाषा को लिखेंगे तो ऐसे लिखाएगा, और रोमन लिपि में अगर हिंदी भाषा को लिखाएगा तो ऐसे लिखेगा, जिसको आप लिखते हैं व्हाट्सअप टाइपिंग या जो भी जिस तरीके से लिखते हैं ना, कैसे हो, कहाँ हो, क्या कर रहे हो, ऐसा करके, ठीक है। चलिए, तो मुझे लगता है कि लिपि और भाषा में आपको समझ में आ गया होगा जो बात मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ वो पक्का। चलिए, तो लिपि और भाषा समझ में आ गया। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा कि लिपि ब्राह्मी है और भाषा क्या है? प्राकृत है। लेकिन पूरे भारत में लिपि ब्राह्मी नहीं है, लेकिन लिपि ब्राह्मी है। एग्जाम में क्वेश्चन क्या पूछा है कि भारत में अशोक का जो लिपि था वो क्या था? तो ब्राह्मी है। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछे हैं। लेकिन जब नॉर्थ वेस्ट की बात करते हैं, उत्तर पश्चिम के क्षेत्र की बात करते हैं, तो वहां पे लिपि अरामाइक और खरोष्टी है, तो याद रखिएगा पश्चिमोत्तर भाग में लिपि अरामाइक और खरोष्टी है, और ये भी एग्जाम का क्वेश्चन बना है। तो लिपि अधिकतर भागों में ब्राह्मी है, उत्तर पश्चिम भाग में अरामाइक खरोष्टी है, और भाषा लेकिन प्राकृत है, भाषा प्राकृत ही है। जैसे भाषा हमारा हिंदी ही रहेगा, लिपि बदल जाएगा, लिपि या तो रोमन लिख ले या देवनागरी लिख ले, है ना, कैसे हो, कैसे हो, कैसे भी लिख ले, ठीक है, वो अलग है। पॉइंट को समझ में आ गया होगा। चलिए अगला पॉइंट है, तो अब आगे देखते हैं रॉक अशोक के एडिक्ट्स के बारे में, अशोक के अभिलेखों के बारे में थोड़ा सा हम ध्यान देते हैं। देखिए अशोक के अभिलेखों के बारे में अगर आप ध्यान देंगे तो कहाँ कहाँ से इसके अभिलेख मिले, हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ है। तो यार गुड़ी अभिलेख आंध्र प्रदेश, ये क्वेश्चन एग्जाम में बने इसलिए मुझे लिखना पड़ा। ब्रह्मगिरी अभिलेख मैसूर कर्नाटक, ठीक है। गुर्जरा अभिलेख जिसकी चर्चा की, जिसमें अशोक का नाम अशोक मिला है मध्य प्रदेश में। भबरू राजस्थान, कलसी उत्तर प्रदेश, गिरनार गुजरात, ये भी क्वेश्चन एग्जाम में आया है। धौली उड़ीसा, ये भी क्वेश्चन एग्जाम में आया है। सोपारा महाराष्ट्र, सोपारा से एग्जाम में क्वेश्चन आया है कि ये क्या था, ये आ, क्या बोलते हैं उसको, डॉकयार्ड था, यानी कि ये एक बंदरगाह था, बंदरगाह, ठीक है। शहबाजगढ़ी पेशावर और मानसेरा हजार, ठीक है। तो ये कुछ इनके इंपॉर्टेंट जो है ना अभिलेख है जो एग्जाम के क्वेश्चन बने हैं। चलिए अब शिलालेख की बात करते हैं। शिलालेखों की टोटल संख्या कितना है, चौदह, जिसमें हम मुख्य रूप से पांचवा और तेरहवा शिलालेख के वर्णन किए हैं। आप लोग चौदह शिलालेख को देख सकते हैं, एक बार पढ़ सकते हैं, क्योंकि चौदह शिलालेख याद रखना बड़ा थोड़ा मुश्किल है। पांचवा में धम्म महामात्र की बात है, ये एग्जाम का क्वेश्चन पूछा है इसलिए मैंने यहाँ पे लिखा है। और कलिंग युद्ध का तेरहवा शिलालेख में ये एम वी वी आई है, कई बार क्वेश्चन पूछा है, तो ये पॉइंट यहाँ पे ध्यान में रखिएगा कि तेरहवा अभिलेख में कलिंग युद्ध का वर्णन है। और इनके शिलालेख को सबसे पहले किसने पढ़ा, तो ये क्वेश्चन एग्जाम में कितने बार पूछा है जिसका कोई हिसाब नहीं। अठारह में जेम्स प्रिंसेप ने सबसे पहले अशोक के शिलालेख को पढ़ने का काम किया, अठारह में जेम्स प्रिंसेप ने। और ये क्वेश्चन एग्जाम में बहुत बार पूछा है, तो इस बात को ध्यान रखिएगा कि अशोक के तीन शिलालेख है। मैं आगे और भी बात करूंगा। अशोक के तीन शिलालेख है, पहले स्तंभ लेख, सॉरी पहले शिलालेख, स्तंभ लेख और गुफा लेख या गुहा लेख, जिसमें हम चौदह शिलालेखों की बात करते हैं। पांचवा धम्म महामात्र की बात करता है और तेरहवा कलिंग के युद्ध की बात करता है। सबसे पहले लेख को, अभिलेख को पढ़ने का काम किसने किया, तो जेम्स प्रिंसेप ने अठारह में अभिलेख को पढ़ने का काम किया सबसे पहले। ये भी बात आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है। ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार ही बना है। अब आगे देखते हैं कि शिलालेखों का के बारे में कुछ पॉइंट। तो जब गुहा लेख की बात करते हैं, जो गुफा लेख है, ठीक है, ये अभिलेख कहाँ पाया गया है, तो गया के बराबर की पहाड़ियों में, जिसमें क्या है, जो आजीविकों के लिए बनाया गया था। यहाँ पे ध्यान रखिएगा, आजीविकों के लिए। अगर आपसे क्वेश्चन पूछ दिया जाए कि बराबर की पहाड़ी किसके लिए है, तो आजीविकों के लिए बनाया गया था। और ये आजीविकों का, आजीवक सेक्ट की संस्थापक कौन है, तो मखलीपुत्र गोसाल है। ये बात आप ध्यान में रखेंगे। एक अगला पॉइंट है, कुछ गुफाओं का नाम है, जैसे बराबर के पास पहाड़ियों में जो गुफा है उसमें सुदामा गुफा, विश्व झोपड़ी गुफा, कर्ण चौपड़ गुफा, ये कुछ गुफा है। तो एग्जाम में क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि बराबर के जो पहाड़ी है वहाँ पे कौन कौन से गुफाएं हैं, तो सुदामा गुफा, विश्व झोपड़ी गुफा और कर्ण चौपड़ गुफा। विश्व झोपड़ी एग्जाम में क्वेश्चन कई बार पूछा है, तो याद रखिएगा विश्व झोपड़ी। चलिए आगे बात करते हैं स्तंभ लेख के बारे में। स्तंभ लेखों की संख्या कितना है, ग्यारह है, और शिलालेखों की संख्या कितना है, चौदह है, ठीक है। स्तंभ लेखों के बारे में बात करते हैं कि कौन कौन से स्तंभ लेख है, तो एक है प्रयाग स्तंभ लेख, जिसे इलाहाबाद स्तंभ लेख भी कहते हैं। इस इलाहाबाद स्तंभ लेख में अशोक का भी वर्णन है। इसी इलाहाबाद स्तंभ लेख में समुद्रगुप्त के बारे में बात किया गया है। और इसको अकबर ने इलाहाबाद के किले में स्थापित करवाया था। तो ये इंपॉर्टेंट एग्जाम का क्वेश्चन बन जाता है मध्यकालीन भारत से, लेकिन है प्राचीन भारत की कहानी। चलिए एक दिल्ली टोपरा, फिर से मध्यकालीन भारत का एक क्वेश्चन बन जाता है कि फिरो, फिरोज शाह तुगलक ने दिल्ली टोपरा स्तंभ को कहाँ लेके आया था? दिल्ली लेके आया, ठीक है। फिर एक दिल्ली मेरठ, फिरोज शाह तुगलक ने मेरठ में बने अशोक के स्तंभ को कहाँ लेके आया? दिल्ली लेके आया। तो क्वेश्चन बन रहा है फिरोज शाह तुगलक से, लेकिन अशोक वहां पे रेलिवेंट बन रहा है, ठीक है। रामपुरवा कहाँ है? चंपारण बिहार में है, चंपारण जहां महात्मा गांधी आंदोलन किए थे। लौरिया अरेराज कहाँ है? ये भी बिहार में है, है नंदनगंज चंपारण में है लौरिया अरेराज, यहाँ भी एक स्तंभ था। चलिए लुम, लुम्बिनी और रुम्मिनदेई का में जो स्तंभ लेख है वहां पे भगवान बुद्ध के जन्म की बात करता है रुम्मिनदेई अभिलेख में, और यहाँ पर ही रानी के अभिलेख कहा जाता है इसको, कौसाम सॉरी कौशाम्बी के अभिलेख को रानी का अभिलेख कहा जाता है। यह क्वेश्चन एग्जाम में बना है। और रुम्मिनदेई अभिलेख के बारे में क्या क्वेश्चन बना है ये भी बात ध्यान रखिएगा कि रुम्मिनदेई अभिलेख के बारे में क्वेश्चन ये बना है कि भगवान बुद्ध के जन्म का स्थान चूंकि यहीं पे था, कौसा लुम्बिनी में ही, वहीं पे रुम्मिनदेई में, तो यहाँ पे ये वर्णन मिला है। तो यहाँ पे पॉइंट याद रखिएगा। और कौशाम्बी के अभिलेख को रानी का अभिलेख कहते हैं। तो अशोक से के जो अभिलेख से पॉइंट हमने बनाया उसको अगर मैं एक बार आपको रिवीजन करा दूं ताकि आपके एग्जाम के क्वेश्चन बन जाए और अच्छे तरीके से बने। मैं आपको देख लेता हूँ आगे कुछ ऐसा है क्या। हाँ, चाणक्य है, चाणक्य के बारे में बात कर लेंगे। तो अशोक के बारे में पहले सबसे पहले बात कर ले तो अशोक के तीन अभिलेख हमें दिखाई पड़ता है। मैं तीनों को अच्छे तरीके से आपको रिवीजन कराता हूँ। सबसे पहले हमें देखते हैं शिलालेख, फिर स्तंभ लेख और तीसरा गुहा लेख। शिलालेख की संख्या चौदह है, जिसमें जेम्स प्रिंसेप ने सबसे पहले पढ़ा था उन्नीस सौ सैंतीस में। और शिलालेखों में पांचवा और तेरहवें की बात की, पांचवा में धम्म महामात्र और तेरहवें में बात किया किसका? कलिंग युद्ध की। ये बात हमने पहले भी किया था। उसके बाद हम देखते हैं स्तंभ लेखों के, तो स्तंभ लेखों की संख्या ग्यारह है और अलग अलग, जैसे दिल्ली से टोपरा, तो टोपरा से दिल्ली लाया फिरोज शाह तुगलक, मेरठ से दिल्ली लेकर आया फिरोज शाह तुगलक, इलाहाबाद का जो प्रयाग स्तंभ है उसमें इलाहाबाद के किले में स्थापित करवाया अकबर ने, जैसे रामपुरवा चंपारण में है रुम्मिनदेई अभिलेख की बात किया, और कौशाम्बी के अभिलेख जिसे रानी का अभिलेख कहते हैं। ये स्तंभों के बारे में और भी बात बता दें, मैं आपको थोड़ा सा थोड़ा सा पॉइंट बता देता हूँ, हालांकि ये कुछ ज़्यादा हो जाएगा लेकिन मैं आपको बता देता हूँ। देखिए जो स्तंभ होते थे ना वो एक ही शिला से बना होता था, एक ही पत्थर से, मतलब इसमें कोई जोड़ नहीं होता था, एक ही शिला से, एक ही पत्थर से बनाया जाता था, ठीक है, एक ही पत्थर से। और इसमें कहीं अगर ज्वाइंट था तो वो शीर्ष पे था, तो शीर्ष पे क्या था? शीर्ष पे पर जोड़ था, शीर्ष पे जोड़, और शीर्ष पे अलग-अलग आकृति, जैसे कभी आप देखिएगा कि अलग-अलग आकृति दिखाई देगा, ठीक है, कभी शेर की आकृति आपको दिख जाएगा, ठीक है, कभी आपको दिख जाएगा अशोक स्तंभ, कभी चक्र दिख जाएगा, तो अलग-अलग आकृति है, अलग-अलग आकृति कहाँ, शीर्ष पे, वो उसको जोड़ा गया था, लेकिन बाकी सब स्तंभ एक ही आ, बिना ज्वाइंट के बनाया गया था, ठीक है, बिना ज्वाइंट के बनाया गया था बाकी सारे स्तंभ। और इस पे जो पॉलिश है, इस पे जो पॉलिश है ये इतना बढ़िया है कि आज तक खराब नहीं हुआ है, आज तक खराब नहीं हुआ है। तो आप समझ सकते हैं कि हमारी इंजीनियरिंग या हमारी टेक्नोलॉजी कितना स्टैंडर्ड थी कि ये पॉलिश आज तक खराब नहीं हुआ है। इस बात को भी आप ध्यान में रखेंगे, अच्छे तरीके से इसको ध्यान में रखेंगे। चलिए ठीक है, तो अशोक के बारे में हम लोगों ने यहाँ पे बात किया, इनके थोड़ा सा हमने स्तंभ को यहाँ पे देख लिया, शीर्ष पे जो स्तंभ लगा हुआ है। और जानते हैं कि सारनाथ का जो स्तंभ है वो हम वहाँ से हमें नेशनल इम्बेलम हमें हमने उसे बनाया है सारनाथ के अशोक स्तंभ से, जहाँ पे चार शेर है। सारनाथ का सारनाथ के अशोक स्तंभ में कितने शेर हैं? चार शेर है, चक्र बना हुआ है और चक्र जो हमारा झंडा का 24 तिल्ली का चक्र है, ये भी बात आप जानते हैं। तो ये सारा पॉइंट आप पहले से जानते थे यहाँ पे, लेकिन मैंने आपको कुछ बातें यहाँ पे बताया अशोक के स्तंभ के बारे में, अशोक के शिलालेख के बारे में और गुफा लेख के बारे में बताया कि बराबर के पहाड़ियों में गुफा लेख है और ये गुफा लेख जो है ना आजीविकों को ये गुफा दिया गया था, आजीविकों को, जिसके संप्रदाय के संस्थापक है मखली पुत्र गोसाल, ठीक है, मखली गोसाल है उसके संस्थापक, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं और हम लोग बात कर लेते हैं थोड़ा सा चाणक्य के बारे में। चाणक्य के बारे में क्या बात करना है कि इसे विष्णुगुप्त और कौटिल्य कहा जाता था, इसके किताब का नाम अर्थशास्त्र है। और पॉइंट यहाँ पर यह कि अर्थशास्त्र जो है ना इस राजनीति शास्त्र पे किताब है, यानी अर्थशास्त्र की जो विषय वस्तु है वो क्या है, राजनीति है। चंद्रगुप्त का प्रधानमंत्री था और तक्षशिला यूनिवर्सिटी का शिष्य और शिक्षक दोनों था। ये तक्षशिला यूनिवर्सिटी में पढ़ा भी था और वहाँ के शिक्षक भी थे। कौन? चाणक्य। तो यहाँ पे हम लोगों ने चाणक्य यानी कि मौर्य डायनेस्टी के बारे में बात कर लिया। और मौर्यों के बाद जो आते हैं हमारे यहाँ वो होते हैं शुंग और कण्व, यानी मौर्यों के बाद कौन आते हैं? शुंग आते हैं और कण्व आते हैं। तो हम शुंग और कण्व को एक बार देख लेते हैं, शुंग और कण्व के बारे में बात कर लेते हैं। यहाँ पे ध्यान रखिएगा, शुंग और कण्व के बारे में हम लोग बात करते हैं। सबसे पहले शुंग जो वंश है और कण्व वंश है, इस दोनों को ब्राह्मण वंश कहा गया। ब्राह्मण वंश के अंतर्गत भी शुंग और कण्व को पढ़ लिया जाता है। ये ब्राह्मण वंश कहा और इनको माना जाता है शुंगों को कि ये ब्राह्मणवादी व्यवस्था को फिर से स्थापित करने में योगदान दिया है शुंग वंश। अब देखते हैं कि शुंग वंश के जो साहित्यिक स्रोत है वो क्या है और शासक कौन है, ये भी बात, और संस्थापक कौन है। तो शुंग वंश के संस्थापक सबसे पहले देख ले तो पुष्यमित्र शुंग है, संस्थापक है पुष्यमित्र शुंग, और इनकी राजधानी विदिशा और पाटलिपुत्र दोनों है, तो विदिशा और पाटलिपुत्र है इनकी राजधानी शुंग का। और मौर्यों के जो अंतिम शासक थे वो बृहद्रथ थे, जिसके बारे में बात हमने आपको पहले कर लिया। तो बृहद्रथ को रिप्लेस करके पुष्यमित्र शुंग ने शुंग डायनेस्टी की स्थापना किया। और शुंगों के समय में जो साहित्यिक स्रोत है, जो उनकी जानकारी मिलती है वो पतंजलि के महाभाष्य से। यह क्वेश्चन एग्जाम का पूछा गया है कि पतंजलि यानी कि महाभाष्य का राइटर कौन है? तो पतंजलि। और पतंजलि कौन थे? तो योग दर्शन के संस्थापक थे, योग दर्शन के संस्थापक, ठीक है, योग दर्शन के संस्थापक थे। और जानते हैं कि ये ही पतंजलि है जिनके नाम पर बाबा रामदेव अपना पतंजलि का पूरा प्रोग्राम चलाते हैं, ठीक है। चलिए, और कालिदास के मालविका अग्निमित्रम, हालांकि कालिदास बहुत बात के है, गुप्तों के एज का है, लेकिन कालिदास के मालविका अग्निमित्रम से शुंग वंश का जानकारी मिलता है। क्यों? क्योंकि मालविका अग्निमित्रम का जो अग्निमित्र है वो शुंग शासक है, अग्निमित्र, ठीक है, अग्निमित्र शुंग शासक है और मालविका राजकुमारी है। और बाणभट्ट के हर्ष चरित्र, अब चूंकि हर्ष जो है ना वो गुप्तों के बाद भी है, गुप्तों के बाद है, लेकिन यहाँ पे बाणभट्ट के हर्ष चरित्र से भी शुंगों के बारे में जानता है, जानकारी मिलती है। तो ये कुछ पॉइंट हमने आपको बताया है, ध्यान रखिएगा। खारवेल के हाथी गुम्फा अभिलेख और धनदेव के अयोध्या अभिलेख से भी शुंगों के बारे में बात जानकारी हमें प्राप्त होती है। तो ये इतना पॉइंट आप याद ना रख पाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। कालिदास का अग्निमित्र तो हम याद करवा देंगे, बाणभट्ट का हर्षचरित्र तो हम याद करवा देंगे, और पतंजलि का महाभाष्य अभी मैंने बताया और फिर से मैं बताऊंगा। तो ये इंपॉर्टेंट है, ये तीनों इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में आप ध्यान रख लीजिएगा एक बार, और साथ ही साथ आपको याद करते हुए भी चलेंगे। या, याद रखिएगा कि अभिलेख से भी क्वेश्चन पूछते हैं, जैसे प्रयाग प्रशस्ति, हाथी गुम्फा अभिलेख और यहाँ पर जो धनदेव का अयोध्या अभिलेख है, ये सब कुछ कुछ क्वेश्चन एग्जाम के बन जाते हैं, तो हम ये चर्चा करते हुए आपके साथ चलते रहते हैं। चलिए ठीक है, तो शुंग वंश के संस्थापक कौन है? पुष्यमित्र शुंग। राजधानी कहाँ है? विदिशा या पाटलिपुत्र। अब यहाँ पे ध्यान रखिएगा कि अंतिम मौर्य शासक, जैसा कि हमने बताया, बृहद्रथ की हत्या करता है और नए राजवंश की स्थापना करते हैं। ये अपने आप को ब्राह्मण कहते हैं, ब्राह्मण व्यवस्था को स्थापना करने का श्रेय लेते हैं फिर से। कौन? शुंग, पुष्यमित्र शुंग, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। इसका एक शासक है अग्निमित्र, और अग्निमित्र बड़ा इंपॉर्टेंट है, विदर्भ के शासक यज्ञसेन को पराजित किया था। ये ज्यादा इंपॉर्टेंट इसका इस बात का है कि कालिदास का जो नाटक है मालविका अग्निमित्रम, जिसमें मालविका और अग्निमित्र के प्रेम और विवाह दोनों के बारे में, यानी कि प्रेम विवाह कह सकते हैं या प्रेम और विवाह दोनों का चर्चा है, जिसमें अग्निमित्र राजकुमार है और मालविका क्या है, राजकुमारी है। तो मालविका और अग्निमित्र के बीच के प्रेम विवाह का चर्चा किसके बीच में कौन है? तो अग्नि मालविका अग्निमित्रम में है, कालिदास के मालविका अग्निमित्रम का ड्रामा में है, ये बात आप ध्यान रखिएगा। चलिए आगे, अगला शासक है इसमें वसुमित्र, ये भी एक शासक है जो इंपॉर्टेंट है। इसने मिनांडर यानी कि यूनान के शासक था मिनांडर, उसको पराजित किया। अब इस मिनांडर का अगर हम जिक्र करें एक बार फिर से, तो ये वही मिनांडर है मिलिंद पन्हो वाला, मिलिंद पन्हो वाला मिनांडर है, याद रखिएगा मिलिंद पन्हो, जिसमें हमने कहा था कि राजा मिलिंद और नागसेन के बीच में, नागसेन मिलिंद पन्हो के क्या है, राइटर है, लेखक है, ठीक है, नागसेन और मिलिंद पन्हो और मिलिंद और नागसेन के बीच में जो कन्वर्सेशन है वो मिलिंद पन्हो जो कि बुद्धिस्ट टेक्स्ट है वहां पे दिखाई पड़ता है। और चूंकि वो मिनांडर था तो वही मिनांडर है ये मिलिंद पन्हो वाला मिनांडर, ठीक है। चलिए, तो वसुमित्र ने इसे हराया था और शुंगों के अंतिम शासक देवभूति है, देवभूति, और इसकी हत्या करके कण्व डायनेस्टी की स्थापना करता है कौन? वसुदेव। तो याद रखिएगा, अब शुंग डायनेस्टी के यहाँ पे समाप्ति हो जाती है और कण्व डायनेस्टी को यहाँ पे हम लेकर के चला आते हैं। कण्व डायनेस्टी को थोड़ा सा कण्व डायनेस्टी बता दे, उसके बाद हम शुंग कला और संस्कृति बता देंगे, ठीक है। कण्व डायनेस्टी की बात करते हैं, ध्यान रखिएगा। तो कण्व डायनेस्टी की जब हम बात करते हैं तो हम क्या देखते हैं कि कण्व डायनेस्टी के संस्थापक है वसुदेव। कण्व डायनेस्टी के संस्थापक कौन है? वसुदेव। इसने 45 वर्षों तक शासन किया और इसके कुछ शासक हुए जैसे वसुदेव, भूमिमित्र, नारायण, सुशर्मा और अंतिम शासक सुशर्मा है। और सुशर्मा के समय मगध साम्राज्य बिल्कुल पतन पे था, एकदम सिमट करके पटना तक ही सिमट के रह गया और मगध साम्राज्य धीरे धीरे पतन की अवस्था में चला गया। तो यहाँ पे शुंग कण्व हो गया। अब जरा हम शुंगों के थोड़ा सा संस्कृति के बारे में बात कर ले, क्योंकि यहाँ से एग्जाम के क्वेश्चन आते हैं, हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ है, परेशान नहीं होंगे आप लोग, आपको नोट्स भी मिल जाएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे देखिए, शुंगों के समय को वैष्णव धर्म के पुनर्जागरण, वैष्णव धर्म को हम ब्राह्मण धर्म भी कह सकते हैं, ब्राह्मण धर्म के पुनर्जागरण का काल कहा जाता है, ये वीवीआई है, ठीक है। चलिए, एक बौद्धों के प्रति असहिष्णुता का नीति, यानी बौद्धों को शरण नहीं दिया, उसके प्रति टॉलरेट का नीति नहीं अपनाया, ठीक है। दो बार अश्वमेध यज्ञ किया है, ये भी कभी-कभी क्वेश्चन एग्जाम का बन जाता है। हाँ, अब एग्जाम का क्वेश्चन है, इसके दरबार में पतंजलि रहते थे जो महाभाष्य के राइटर हैं और योग दर्शन के संस्थापक हैं। ये क्वेश्चन एग्जाम का है, कई बार ध्यान रखिएगा। और इसी के समय मनुस्मृति की रचना हुई थी, जिसकी रचनाकार कौन है? मनु है। और इसे फर्स्ट कोड ऑफ कंडक्ट कहा जाता है, पहला नियम कानून का किताब कहा जाता है मनुस्मृति को, है ना। फर्स्ट पहला कानून या नियमों का किताब है ये मनुस्मृति, जो सामाजिक नियम किस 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 पहले कानून या का किताब है या नियम का किताब है। इसमें कहा गया कि किस तरीके से सामाजिक कानून या सामाजिक नियम चलेगा, किस तरीके से क्या करना चाहिए, मनुस्मृति, ठीक है। मनु ने लिखा था मनुस्मृति, याद रखिएगा, ये क्वेश्चन एग्जाम का कई बार बना है। भरहुत स्तूप का समय इसी समय बनाया गया था, भरहुत का स्तूप। और भी कुछ कुछ पॉइंट यहाँ पे लिखा हुआ है। इस समय जो मुद्रा था वो बड़ा इंपॉर्टेंट है, निष्क दिनार, ताम्र मुद्रा को कासार्पण और चांदी की मुद्रा को पुराण या धारण कहा जाता था। ये क्वेश्चन आप ध्यान में रखिएगा, एग्जाम में क्वेश्चन निष्क से बना है, निष्क से, ये स्वर्ण मुद्रा था निष्क। अब यहाँ पे देखिएगा कि जो सांची का स्तूप है ये अशोक ने बनवाया था, अशोक ने, ठीक है। तो अशोक ने सांची का स्तूप बनवाया, लेकिन सांची के स्तूप के चारों तरफ वेदिका जो कि परिक्रमा का काल हो, जगह होता है, वो इसी समय बनाया गया था।
तो बौद्धों के प्रति असहिष्णुता अपनाते हुए भी भरहुत के स्तूप और आ, क्या बोलते हैं सांची के स्तूप में वेदिका का निर्माण, ये सब काम कराना कहीं ना कहीं एक बेहतर उदाहरण मिलता है आ, आ, शासक के रूप में। तो ये शुंग और कण्व के बारे में बात कर लिए। शुंग के बारे में याद रखिएगा पतंजलि, शुंगों के समय याद रखिएगा मनुस्मृति और पुष्यमित्र शुंग, ये बात आप जरूर ध्यान में रखिएगा शुंगों के बारे में। और इसे ब्राह्मण व्यवस्था का एक पुनरुद्धारक के रूप में जाना जाता है शुंगों को और कण्व को भी, ठीक है। दोनों अपने आप को ब्राह्मण धर्म ही मानते हैं, ब्राह्मण धर्म के दोबारा से संस्थापक मानते हैं, क्योंकि अशोक के समय जानते हैं पूरा बौद्ध बौद्ध हो गया था पूरी कहानी। तो इस तरीके से हमने आज बात किया मगध के बारे में और हर्यक डायनेस्टी से चीज़ों को शुरू करके हम शुंग और कण्व तक लेके आए हैं। इसको आप अच्छे से देख लीजिएगा, एग्जाम का क्वेश्चन बनाइए, एकदम सॉल्व होगा, सारे क्वेश्चन सॉल्व होंगे। और किसी तरह कोई कमेंट, किसी तरह का कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट करेंगे, ठीक है। तो thank you, thank you very much. अगली बार हम मिलेंगे शुंग कण्व से आगे।